अस्सलामुअलैकुम एवरीबॉडी। और जो लोग वेट कर रहे थे और जो नहीं कर रहे थे, <laughs> कैसे हैं आप लोग? सो, सोचा कि आज लाइव आया जाए, गपशप लगाई जाए। ठीक है जी। वसलाम आसिम अली व्लॉगर, कैसे हो आप यार? ओके जी, यहाँ पर पहले कुछ क्वेश्चंस आए हुए हैं, आते साथ ही क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा मिले हुए हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। आप सुनाया था जी, मैं ठीक ठाक। अजीम कैसे हो आप? हेलो जी। सो, यहाँ पर है जी कुछ क्वेश्चंस बाय थंबनेल तो देख कर लगाया करें, राइट को स्पेलिंग गलत लिखे हुए थे यार, लेकिन मैंने चेंज कर दिया था और I think Youtube ने अभी अपडेट नहीं किया था, खैर अब तो हो गया होगा। Hope you are doing well. So Rehan Tahir का एक क्वेश्चन है जी, ब्रो एक मसला हो गया, एक अच्छा कीवर्ड पर मेरी गिग रैंक हो रही थी और कल अचानक से सारे सर्च रिजल्ट में से आना गायब हो गई। सो इट्स नेचुरल. फाइवर का जो एल्गोरिदम ना इस वक्त, वो भाई किसी को नहीं पता वो क्या सीन है, तो आपके साथ अकेले नहीं हो रहा, ये सबके साथ ही हो रहा है कि अचानक गिग जो है वो फर्स्ट पेज से सेकंड और या थर्ड पेज से गायब हो जाती है अचानक और कहीं भी नहीं होती। सो ये उनका एल्गोरिदम है, कुछ बीमार है वेबसाइट, कुछ स्टैट्स नहीं शो करवा रहे, there are so many errors, तो हम कह नहीं सकते क्या चीज़ है। अ, एक और मसला है कि जी मेरे भाई का दूसरी वार्निंग आई है अकाउंट पर और उसका अकाउंट टेम्परेरी रिस्ट्रिक्ट हो गया, क्या वो वापस आएगा? अगर तो वाकई टेम्परेरी है तो वापस आ जाएगा, ठीक है। आ, उन्होंने टाइम भी लाजमी बताया होगा। अगर टेम्परेरी नहीं है तो फिर भाई आप आ, नया अकाउंट बना लें, ज़्यादा बेहतर है। सुशांता दास कह रहे हैं जी W Photoshop 2024 beginners class to circle selection is amazing trick, much time facing this problem but you solve. Thank you जी, वालेकुम, thank you thank you thank you, welcome, वालेकुम अस्सलाम। ओके जी, अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? मैं मैं ठीक ठाक यार, आप लोग कैसे हैं? तहनीत अस्सलाम वालेकुम कह रही हैं जी, वालेकुम अस्सलाम, आप सुनाएँ कैसी हैं?
बिलाल स्टेटस हब यार टाइपोग्राफी के ऊपर वीडियो जो है वो आ रही है, ठीक है, और इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक आपको ये वीडियो मिल जाएगी टाइपोग्राफी की। और कंटेंट यार पहले लिखना होता है ना, बंदा पहले एक स्क्रिप्ट लिखते हैं या आप कह सकते हैं पहले एक कंटेंट कंटेंट को जो माइंड में होता है उसको तरतीब लगाते हैं, क्या टिप्स बतानी है क्या नहीं बतानी, वो थोड़ा सीन ऑन करना होता है, तो फिर ही जाके एक अच्छी वीडियो बनती है। आ, सर पहली वीडियो में भी आपने नहीं बताया आप इस फील्ड में कैसे हिस्ट्री लाइफ बता दें। यार मैंने आपको बताया था कि मेरे जो चाचू हैं वो Graphic Design प्लस एनिमेटर और प्लस वेब डेवलपर हैं अब, तो वर्डप्रेस के थीम्स वगैरह और इस तरह वेब डेवलपिंग करते हैं, तो उनसे इंटरेस्ट मेरा बना था बचपन में, और स्पेशली उन उनके पीसी पे बैठ के गेम्स वगैरह खेलता था, तो वहाँ से मुझे एनिमेशन का शौक़ पड़ा। फिर मैं एनिमेशंस में गया, फ्लैश, माइक्रोमीडिया फ्लैश था, ठीक है, माइक्रोमीडिया फ्लैश के बाद थ्री डी मैक्स, माया, इसमें मैंने थोड़ा बहुत काम किया, और आहिस्ता आहिस्ता फिर मैं एक लाइक आप कह सकते हैं कि प्रिंटिंग सॉफ्टवेयर, एक प्रिंटिंग हाउस में मैंने काम किया जहाँ पे प्रिंटिंग वगैरह होती है, तो वहाँ पर काम करने के बाद मुझे एहसास हुआ कि यार ये एनिमेशन का स्कोप पाकिस्तान में नहीं है, ठीक है, स्पेशली ये लोकल प्लेसेस हैं। हाँ चैनल में कोई जॉब वगैरह मिल जाए तो हो सकता है, लेकिन लोकल सिटीज़ में बहुत मुश्किल है एनिमेटर को दिया जाए उस वक्त स्पेशली, आज तकरीबन कोई दस से ग्यारह साल पहले की बात है, बल्कि इससे भी पहले की बात। तो फिर मैंने ये अपना जो फोकस है लोगो डिज़ाइनिंग ब्रांडिंग की तरफ लेके आया, तो इस तरह मैंने ये इस फील्ड में आया हूँ। अल्लाह का शुक्र है जी, आप ठीक हैं? हाँ जी बिल्कुल खैरियत से हूँ जी। अजीम पूछ रहा है जी how to how to make money online, internet पर ऑन होकर, ठीक है। <laughs> देयर फ्यू वेबसाइट्स यार, मैंने आपको बताया Azeem Anjum is my student, one of my best student, और ये बस अब तंग करने आया हुआ है मुझे लाइव स्ट्रीमिंग पे। वॉइस कम आ रही है ये नहीं यार, वॉइस बिल्कुल ठीक आ रही है, यहाँ पर लेवल्स भी बिल्कुल सही हैं। I think आपकी तरफ प्रॉब्लम है तहनीत। उम्मीद उम्मीद कहता है सर सलाम और कैसे हैं? मैं ठीक ठाक यार। Sir please tell so one thing about on P P H M H के दौरान ज़रा दोबारा पूछो यार, क्या पूछना चाह रहे हो आप? स्लो आ रही है आवाज़, इम्पॉसिबल यार, आवाज़ तो बिल्कुल ठीक आ रही है मेरी, ये क्या सीन है? चलें मैं देखता हूँ आवाज़ को क्या सीन है यहाँ पर। और ओपन साउंड सेटिंग्स, Hello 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 hello, हाँ जी हाँ जी हाँ जी, लेवल्स। अच्छा जी, अब आएगी आवाज़, बिल्कुल ठीक, सही कह रहे थे आप, माइक्रोफोन की आवाज़ कम हुई हुई थी। हाँ जी, अब देखें आवाज़ आ रही है क्लियर, अब तो बहुत ज़्यादा हो गई है, ठीक है। ये रिसेंटली मैंने जो है ना वो सेटिंग थोड़ी सी चेंज की थी अपने डेस्कटॉप की, तो उसकी वजह से सारी जो सेटिंग है ना वो आप कह सकते हैं कि चेंज हुई हुई है। अब अब देखें आवाज़ बिल्कुल ठीक आ रही होगी आपकी, हम मेरी। अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम। सर you I you x सिखा दें प्लीज़ मुझे। You I am not expert in U I U X, तो आ, अगर कोई मुझे एक्सपर्ट मिलता है और वो राज़ी होता है कि वो मेरे मेरे लिए ट्यूटोरियल बनाए तो मैं इंशाल्लाह उसे लाजमी कहूँगा। डिज़ाइन करना आता है मुझे ऐप वगैरह, लेकिन प्रॉपरली you I you x क्या होता है वो मैं नहीं जानता, ठीक है। उसके लिए आप अगर जानना चाहते हैं तो एक चैनल है मेरे कोलीग का और मेरे दोस्त हैं वो बड़े अच्छे, अहमद कयूम, ठीक है, वो इंशाल्लाह स्टार्ट करने वाले हैं इस तरह की चीज़, तो उनका आप चैनल जाके सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज कुछ भी नहीं सिखा रहा, आज गपशप है यार। मैं आपको पता है कि आप लोगों को कहने पे मैं वीकली गपशप के लिए आ जाता हूँ, आप लोगों के क्वेश्चंस वगैरह। इलिस्ट्रेशंस भी सिखा दें। इलिस्ट्रेशंस वाला सीन जो है ना वो थोड़ा आप कह सकते हैं मुश्किल है, उसके लिए ड्राइंग बहुत अच्छी होनी चाहिए, उसके लिए लाइक आपको टेक्निक्स पता होनी चाहिए, स्पेशली इलिस्ट्रेशन। अडोबी इलिस्ट्रेटर सिखा दूंगा, इलिस्ट्रेशंस बहुत बड़ी फील्ड है। अब एनिमेशंस जो हैं उनका स्कोप है क्योंकि अब वीडियोस बनती हैं, लोग वीडियोस बनाते हैं अपने बिजनेसेस की, अपने जो ऑनलाइन बिजनेस को प्रमोट करते हैं, ठीक है। तो अब स्कोप है, लेकिन अब टाइम नहीं है मेरे पास कि मैं लर्न करूं उस लेवल की। लेकिन अगर आप में से कोई इंटरेस्टेड है तो आप लाजमी लर्न कर लें। अडोबी आफ्टर इफेक्ट है, ब्लेंडर है, प्रीमियर प्रो है, और भी बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं जिनको आपको लर्न करना पड़ेगा इस फील्ड में एंटर होने के लिए। अब्दुल मोताल, वालेकुम अस्सलाम।
हाँ जी सर, ग्राफिक्स का काम थोड़ा थोड़ा काम आ जाए तो फाइवर ज्वाइन कर लेनी चाहिए, मेरे लिहाज से कर लेनी चाहिए। अगर आप थोड़ा काम और अच्छा काम डिलीवर कर सकते हैं तो कर लेनी चाहिए। <laughs> लव you sir, आप बहुत अच्छे हैं, फ्रेंडशिप करें। हाँ जी जी बिल्कुल जी, फ्रेंडशिप विद मी वो सही है आपकी। हाँ जी बिल्कुल, अब वॉइस सही होगी। Sir sir tell me something about working on P P H. यार पी पी एच में like it's not my favourite platform, लेकिन अगर आप उस पर काम करना चाह रहे हैं तो आ, आप क्या क्वेश्चन कुछ पूछना चाहते हैं अबाउट पी पी एच स्पेशली, ठीक है। अब वहाँ पर भी यही है कि आपको प्रोजेक्ट्स के ऊपर अप्लाई करना होता है, या ऑरली है और उसके अलावा ऑरलीज हैं, ठीक है। तो अगर आपको पी पी एच लगे ज्वाइन कर लें, it's just like other जो है फ्रीलांस प्लेटफॉर्म्स, ठीक है। बहुत ज़्यादा है सर, मज़ा आएगा आज। जी शुक्रिया सर, अब बिल्कुल ठीक है आवाज़, voice is okay, yes voice is okay. मेरी पीसी की स्पेसिफिकेशंस जो हैं, thirty two G B RAM है, राइजन का twenty seven hundred X processor है, और और इसके अलावा क्या है जी, थोड़ा मैं देख लेता हूँ, मुझे याद नहीं है। Eight core processor, three point seven gigahertz, thirty two G B RAM, six G B इसमें वो लगा हुआ है जी, आप कह सकते हैं ग्राफिक कार्ड, और ये सीन है सारा अब मेरे पीसी की स्पेसिफिकेशन जो है। अब वर्क पर ऑर्डर्स नहीं मिल रहे विनायक, या मेरे चैनल पर एक वीडियो है जिसमें मैंने प्रपोजल राइटिंग का एक आ, हमारे जो एक मेरे कुलीग हैं उन्होंने वीडियो बनाया था मेरे इवेंट पे, उनसे बनवाया था हमने, तो वो लाजमी देखे, उसमें उस बहुत ज़बरदस्त टिप्स बताई हैं। प्लस लर्न विद शजील अगर आप जाके सर्च करें यूट्यूब पे तो आज वो अपवर्क का आज वो स्टार्ट कर रहे हैं, क्या कहते हैं, कोर्स, ठीक है। पहली वीडियो आ गई है, वो जाके देख लें। वो अपवर्क का प्रॉपर एक्सपर्ट हैं, टॉप रेटेड सेलर हैं वहाँ पर, टॉप रेटेड फ्रीलांसर हैं, तो वहाँ पर जाके आप लाजमी उनका जो है चेक करें। Sir you are great teacher, thank you यार। सर कोई नहीं सिखाता प्रॉपर, यार सिखाता है आ, कोई नहीं सीखता प्रॉपर। हाँ सीखता प्रॉपर भी है, सिखाता प्रॉपर भी है। ये ना नॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है, या आप कह सकते हैं उसके डिलीवर करने के स्टाइल के ऊपर कि वो क्या डिलीवर करना चाहिए। कई चीज़ें होती है जो मैं वीडियो बना लेता हूँ, रेंडर करके अपलोड कर देता हूँ, बाद मुझे याद आ रहा होता है कि यार ये मैं ये भी बता सकता था, इसमें ये भी बता सकता था।
लोगो डिज़ाइन का फुल कोर्स बना दें, बन जाएगा इंशाल्लाह, जल्दी बनेगा। लेकिन आप की एक, आप कह सकते हैं ए टू ज़ी प्रोसीजर जो है वो मैंने दो वीडियोज़ ऐड की हुई हैं ए टू जेड जिसमें लोगो की ब्रीफ से लेकर स्केचिंग से लेकर और उसके बाद इलस्ट्रेटर में कैसे वो करना, वो सारा वहाँ पर पड़ा हुआ है। लेकिन इसका एक फुल कोर्स लेके आऊँगा इंशाल्लाह। हाँ जी, मैं ई रोज़गार पर भी ट्रेनिंग देता हूँ। थंबनेल की, इंशाल्लाह थंबनेल की और वीडियोज़ आएंगी। लास्ट जो वीडियो थी मेरी, जो क्लास टेन थी फ़ोटोशॉप की, उसमें मैंने सिर्फ आपको कह सकते हैं इंट्रोडक्शन दिया था कि Youtube के थंबनेल्स भी हम सेल कर सकते हैं फाइवर के ऊपर। बैनर्स तो लास्ट, उससे लास्ट क्लास जो थी नाइन्थ वाली, उसमें भी बताया था मैंने कि ये आप बैनर्स प्लस क्या कहते हैं Youtube के थंबनेल्स फिर सेल कर सकते हैं। इसी तरह Youtube का चैनल आर्ट है, वो भी इंशाल्लाह लेके आऊँगा। और भी बहुत सारी चीज़ें जो हम फ़ोटोशॉप में डिज़ाइन करके लोगों में सर्विस दे सकते हैं और हमारे पास क्या कहते हैं बहुत सारी स्किल लर्न करने की आप कह सकते हैं कि ज़्यादा स्किल्स हो जाएंगी, जिसमें फ्लायर्स हैं, ब्रोशर्स हैं, album art, podcast cover and so many things. तो फ़ोटोशॉप अगर जिस बंदे को प्रॉपरली आ जाए, मैं कह, मेरे लिहाज से वो बंदा कभी आ, उसका बैंक अकाउंट कभी खाली नहीं हो सकता। पता है कैसे चलेगा कि ये प्रोफेशनल Graphic Designer है ये? यार उसके काम से, आप उसके काम से अंदाज़ा लगा सकते हैं वो प्रोफेशनल Graphic Designer है कि नहीं। ठीक है, अगर उसका काम अच्छा है और कलर्स अच्छे हैं, फ़ॉन्ट्स यूज़ करने का तरीका अच्छा है, उसको प्रेजेंट करना आता है आप अपना काम, ठीक है, तो वो प्रोफेशनल है। प्रोफेशनल ये नहीं होता कि आप प्रोफेशनल किस चीज़ को समझते हैं कि बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट होता है, ऐसा नहीं है। आप भी प्रोफेशनल बन सकते हैं, लेकिन आपने जस्ट कुछ रूल्स फॉलो करने होते हैं, ठीक है। So like you have to follow few things कि आपने काम क्वालिटी वाला डिलीवर करना है, उसको प्रेजेंट कैसे करना है, कस्टमर को सेटिस्फाइड कैसे करना है। कुछ चीज़ें होती हैं जो बंदा, कुछ बंदे जल्दी सीख जाते हैं, एज ए बिगिनर वो बहुत जल्दी लर्न कर लेते हैं और कुछ थोड़ा डिले होते हैं, तो फिर वो हम कहते हैं ये बहुत प्रोफेशनल है। प्लस एक्सपीरियंस बहुत मैटर करता है। जैसे जैसे आप इस फील्ड में एक्सपीरियंस गेन करना शुरू हो जाते हैं, लोग आपको वैसे ही प्रोफेशनल कहना शुरू करते हैं, आपके काम में दिखना शुरू हो जाता है कि yes this is a professional designer.
यार मेरा जो पीसी था वो तकरीबन एक लाख सत्तर हज़ार रुपये में तैयार हुआ था, ठीक है। और इसमें हार्ड ड्राइव भी हैं एसएसडी लगी हुई है बड़ी हार्ड ड्राइव्स हैं। और इसके अलावा केसिंग दस बारह हज़ार की केसिंग थी। गेमिंग क्या कहते हैं, माउस था, गेमिंग कीबोर्ड था, बहुत सारी चीज़ें हैं। कितने का पड़ा पीसी? पीसी मैंने आपको बता दिया एक लाख सत्तर हज़ार का तकरीबन पड़ा है with gaming mouse and gaming क्या कहते हैं, कीबोर्ड। और ये कहाँ से लिया है? मेरा छोटा भाई बनाता है, यानी कि वो पीसी तैयार करके देता है, ठीक है, तो उसी से मैंने ये बनाया। सर इंग्लिश कैसे ठीक करें? इंग्लिश आप जो है वो बोलने से आती है, ठीक है। लिखने वाली जो इंग्लिश है ना वो तो इजीली हो जाती है कि आप जितना आप लोगों से गुफ्तगू करेंगे, चैट करें लोगों से, इंग्लिश में चैट करें, ठीक है। और देखें मेरे लिहाज से इंग्लिश उस बंदे की अच्छी है जो लिखा हुआ समझ ले सेंटेंस, वो इंग्लिश अच्छी लिख सकता है, वो समझ सकता है, ठीक है। जिसको इंग्लिश समझ आ जाए वो एक अच्छा इंग्लिश है हमारे पाकिस्तान में स्पेशली। अब बोलने वाला स्टाइल है तो वो अमेरिकन भी नहीं फॉलो करते ग्रामर वगैरह को, और ये जो भी मुंह में आए चल सो चल। तो अगर बोलना है तो फिर प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, कोई ऐसा बंदा ढूंढे जिसको पहले उसको भी इंग्लिश बोलने का शौक़ हो या उसे इंग्लिश आती हो और वो आपकी इंग्लिश सेट करवा दे। And there are few academies in Pakistan जो इंग्लिश आपको बाकायदा लर्न करवाती हैं, ठीक है। मेरी भी कोशिश है कि जब ये अकेडमीज़ वगैरह ओपन हो तो मैं भी वोकेबलरी प्लस अपनी टॉकिंग स्टाइल थोड़ा बेहतर करूँ इंग्लिश का। बहुत ही खस्ता हालत है मेरी भी अंग्रेज़ी की, तो जितना बोलेंगे उतना ही अच्छा आपका ये इंग्लिश होगी। वोकेबलरी के ऊपर वर्क करें। गिग्स के कीवर्ड कैसे चूज़ करें to rank gig high? Azeem, there is no specific keyword. आप देखिए मैंने आपको कई मेथड बताए हैं। एक तो ये है कि आप लोग अपने कंपटीटर का गिग सर्च करें उस कीवर्ड पे रख के और उसके जो गिग के टैग्स हैं वो उठाएं और लगा दें। उसी तरह रेलिवेंट कीवर्ड्स जो हैं वो अपने डिस्क्रिप्शन में भी ऐड करें और पैकेजेस में भी ऐड करें। इस तरह मैक्सिमम आप जितना यूज़ कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन को कीवर्ड्स के साथ तो वो करें तो रैंकिंग हो सकती है, ठीक है। लेकिन एक एक चीज़ आपने जहन में रखनी है कि एक रात की बात नहीं है ये, ठीक है। कुछ होता है कि समटाइम लकीली हो जाता है, लेकिन ये एक रात की बात नहीं है। आप देखें आपके कंपिटिटर्स कितने हैं, हाउ उन वो कोई मिस्टेक करेंगे तो वो पीछे आएंगे और आप आगे जाएंगे। एक चीज़, एक कॉन्सेप्ट आपने समझ लेना, ठीक है। लोग अक्सर क्वेश्चन कहते हैं करते हैं जी कि उनका गिग आगे चला गया, ठीक है, आ, वो क्यों चला गया? उन्होंने अच्छा परफॉर्म किया, उन्होंने अच्छे रिव्यूज़ लिए, उनका आगे चला गया। आपने कोई मिस्टेक कर दी या आपके रिव्यूज़ रुक गए या आपकी रैंकिंग वहीं पर रुकी हुई है, ना कोई ऑर्डर आ रहा है ना कुछ और, तो जिसके आगे हैं तो ऑब्वियसली जिसके आगे आए हैं रिव्यूज़ तो वही आगे जाएगा ना, ठीक है। तो ये चीज़ आपने ख्याल रखनी है कि ये जो एल्गोरिदम, इतना तो हमें इल्म है कि जो बंदा जहाँ पे रुक गया है उसकी रैंकिंग वहीं पे रुक गई है, उसको ऑर्डर नहीं आएगा, ठीक है, ऑर्डर नहीं आ रहा अगर, लेकिन जैसे ऑर्डर आ गया उसको रिव्यू मिला है वो फिर रैंकिंग प्लस होना शुरू हो जाती है। और इसके अलावा ट्रैफिक बहुत मैटर करती है, आपके गिग्स के ऊपर ट्रैफिक होगी, आती रहेगी रेगुलरली, स्पेशली फाइवर के ऊपर से, यानी फाइवर के प्लेटफॉर्म से ही, तो एक हेल्दी गिग बनाता है उसको। तो मैंने ज्वाइन किया है और प्रपोजल भी सेंड किए हैं और रिप्लाई भी आया एक दो मैसेज के बाद, कोई जवाब नहीं आया, और मैंने उनके लिए उनका जो डिज़ाइन था वो भी सेंड कर दिया, लेकिन कोई जवाब नहीं आया। अ, दो रीजंस हैं, एक तो है कि आपका काम शायद क्वालिटी वाला उतना नहीं है जो उनकी डिमांड को फिल करता हो, इसलिए रिप्लाई नहीं आया। दूसरा, आपकी जो कम्युनिकेशन हुई है उसके साथ उसमें थोड़ा प्रॉब्लम हो। और तीसरी मेन जो रीज़न, जो ऑब्वियस रीज़न है कि आप न्यू हैं उस प्लेटफॉर्म के ऊपर, इसलिए लोग जो है ना थोड़ा घबराते हैं न्यू बंदे को हायर करते वक्त कि शायद हमारा इस बंदे के साथ एक्सपीरियंस अच्छा ना रहे। इस वजह से कई प्लेटफॉर्म्स पे जो बिगनर्स हैं वो दिल हार जाते हैं और कहते हैं यार ये काम ही फजूल है। लेकिन आप ट्राई करते रहें, ठीक है, ट्राई करते रहें, कीप ट्राइंग, काम अब आप अपना इतना अच्छा कर लें कि लोग आपको खुद ही हायर करना शुरू कर दें, ठीक है। यार लोगो डिज़ाइन का कोर्स अभी देखा, अकेला बंदा हूँ, मैंने अभी बड़ा काम करना है, अभी फ़ोटोशॉप का कोर्स चल रहा है, साथ में मैंने Freelancing का भी स्टार्ट करना है, और प्लस ये टिप्स और ट्रिक्स वाली वीडियोस भी हैं, और इंशाल्लाह फिर टाइम लगा तो लोगो डिज़ाइन का भी मैं कर दूंगा। मैं पर्सनल ट्रेनिंग्स देता हूँ, लेकिन अ, मेरी चार्जेस बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है, पर्सनल ट्रेनिंग्स के मेरे चार्जेस बहुत ज़्यादा हैं, सो आई कांट लाइक <laughs> इसलिए लोग जो घबराते हैं कि वो मैं, अ, बहुत ज़्यादा फीसेस हैं, प्रोवाइड भी फीस अफोर्ड भी नहीं कर सकते कई लोग। ओके जिम्मी खान का question is, you don't mind how much you have earn through freelancing since you started? यार मैंने गिना ही नहीं, ठीक है। अ, फाइवर से तकरीबन मैंने एक अकाउंट से हमने तकरीबन कोई तेईस हज़ार डॉलर अर्न कर लिया था, चौबीस हज़ार डॉलर। एक अकाउंट से हमने कोई तैंतीस हज़ार डॉलर हो, हो गए हैं, एक पे दस हो गए हैं। इसके अलावा फाइवर अपवर्क था, ओ डेस्क थी, वहाँ से हमने कई थाउजेंड डॉलर्स कमाए हैं। ग्राफिक रिवर से मैंने कई कमाए हैं, अभी भी कमा रहा हूँ, क्रिएटिव मार्केट से। सो और उसके अलावा मेरी अपनी वेबसाइट थी लोगो नीड डॉट कॉम, अभी, अभी भी है, वहाँ से हमने बहुत अर्निंग की है। तो कभी लिखे ही नहीं, कभी याद ही नहीं, आ, कोई लाइक रिकॉर्ड ही नहीं रखा। डायरेक्ट क्लाइंट्स बहुत ज़्यादा हैं हमारे पास, तो उनकी भी जो ट्रांजेक्शन आती रही हैं उनको भी कभी नोटिस नहीं किया। तो ये लाइक हम मैं कोई ऐसी कोई रैंडम फिगर नहीं बता सकता, it's it totally random, it totally like हमने कभी नोटिस ही नहीं किया कि कितनी अर्न कर हुई है। यार मैंने भी सुना था राइजन हीट अप होता है, लेकिन अभी जो है ना मैं कमरे में बैठा हूँ और जिसका लाइक अगर मैं पंखा ऑफ कर दूँ तो मैं तो लाइक पिघलने लग जाऊँगा। ये है पंखा चल रहा है तो, लेकिन अभी अगर मैं अपने सिस्टम का हीट बताऊँ तो ये है आ, कितना है जी यहाँ पर, किधर गया किधर गया किधर गया, ये तकरीबन सिक्सटी इसका है टेम्परेचर, ठीक है, सिक्सटी टेम्परेचर है इसका। तो इट्स फाइन, इतना तो है, होता है इतनी गर्मी में तो इतना हो सकता है, लेकिन अगर इसको हम लाइक एसी वाले रूम में सेट करें, जैसे हम एक नीचे सेम सिस्टम पड़ा है, थोड़ा इससे अच्छा है, वो एसी के साथ लाइक सेट हो रहता है और उस पर गेमिंग भी ज़्यादा होती है, तो उसका टेम्परेचर फोर्टी फोर्टी टू रहता है, विच इज़ फाइन, इतना नहीं है कि बर्न ही हो जाए। तो वैसे भी पंखा शंखा चला के रखा करें और थोड़ा सा उसकी तरफ हवा कर दिया करें तो कोई मसला नहीं है। अंदर अंदर एक्चुअली कूलर वगैरह और पंखे शंखे बहुत लगे होते हैं सिस्टम के अंदर, तो इस वजह से बचत हो जाती है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि कुछ भी ना लगाया और आपने प्रोसेसर लगा दिया तो वो तो जल जाएगा, वो तो बर्न हो जाएगा। Brochure sizes and types, brochure के डिफरेंट साइजेस हैं, टाइप्स आपको बताता हूँ। एक सिंगल पेज है, डबल साइडेड है हो गया, उसके बाद बाई फोल्ड हो गया, फिर ट्राई फोल्ड हो गया। और अब साइजेस जो हैं मोस्टली ए फोर साइज़ के ऊपर सारे बनते हैं ब्रोशर्स, फिर ए फोर के बाद ए फाइव, ए थ्री, और ये साइजेस मोस्टली चलने चलते हैं, ठीक है। तो या फिर जब हम बनाएंगे ब्रोशर इंशाल्लाह तो फिर ये सारे चीज़ें कवर कर लेंगे। कॉन्फिडेंस असगर सर मुझ आता है, मगर I am lacking something, I don't know what. मैंने देखा है कि आपको काम आता है लेकिन कॉन्फिडेंस नहीं है उस प्लेटफॉर्म को ज्वाइन करके काम करने का बस। एंड और एक होता है होप, वो बड़ा लाजमी है। जब तक आपको होप नहीं होगा ना अपने काम के ऊपर, अपने ऊपर कि जी मैं काम कर सकता हूँ नहीं कर सकता हूँ, तब तक नहीं पॉसिबल कि आपको काम मिलेगा।
ज़रूरी नहीं है कि फ़ोटोशॉप भी आए सर प्रेजेंटेशन और फॉन्ट्स कलर्स का पता है बट अडोबी फ़ोटोशॉप नहीं आता। बस इलस्ट्रेटर आता है। तो यार फ़ोटोशॉप भी सीख लो, ज़्यादा आसान है, ठीक है? और जब आप इलस्ट्रेटर सीख के फ़ोटोशॉप ओपन करेंगे, आपको पता होगा कि आधे टूल्स तो मुझे पहले ही अब पता है। तो इजी अब लर्न कर लो। क्या मैं प्रोफेशनल हूँ बट मेरे डिज़ाइन सबको अच्छे लगते हैं अभी पर। ए, देखें आसिम एक चीज़ मैं बताता हूँ। दोस्त या आप Facebook फ्रेंड्स हैं या आप कह सकते हैं ना तो वहाँ पर आ, ऐसे लोग भी हैं जिनको पता नहीं है कि डिज़ाइंस क्या चीज़ें हैं डिज़ाइनर्स क्या चीज़ हैं या ये किस किस्म का डिज़ाइन है ठीक है? तो कोशिश करें आप जैसे बिहांस है ड्रिबल है इस तरह के नेटवर्क्स आप ज्वाइन करें। यहाँ पर आपको पता लगेगा आप जब लोग आपको आके काम का बताएँगे क्रिटिसाइज़ करेंगे लाइव आके बताएँगे आपको कि यार ये चीज़ है मसलन आपके लाइव कमेंट्स चल रहे होते हैं नीचे कि ये काम अच्छा है ये कलर अच्छा नहीं ये फ़ॉन्ट अच्छा नहीं है ये फ़ॉन्ट अच्छा है तो तब आपको मज़ा आता है जब आप अपना काम प्रोफेशनल्स के दरमियान शो करके फिर क्रिटिसिज्म लें कमेंट्स लें, ठीक है, फिर आपको पता लगेगा। वैसे तो फ्रेंड्स होते हैं, यार ये काम कैसा हाँ क्या बात है, काम बहुत अच्छा है आपका। हालाँकि उनको कुछ नहीं पता कि काम की तरतीब कैसे है, कलर्स कैसे है, फ़ॉन्ट्स कैसे हैं, उनको कुछ भी नहीं इल्म होता क्योंकि वो डिज़ाइनर्स नहीं है। जब हम नॉन डिज़ाइनर से पूछेंगे, एक चीज़ दिखाएंगे, उनको पता ही नहीं होगा क्या है, तो उन्होंने तारीफ़ ही करनी है आपकी। क्यों करनी? क्योंकि आप उनके दोस्त हैं, ठीक है, आप उनकी फ्रेंड लिस्ट में मौजूद हैं। तो इसी वजह से जो है ना आप आ, आ, काम वहाँ पे शेयर करें जहाँ पे थोड़े प्रोफेशनल्स बैठे हैं लोग। Computer requirement for graphic designing, यार लास्ट मेरा जो लैपटॉप था उसमें टू जी बी कार्ड था, सोलह जी बी रैम थी और उसके अलावा एस एस डी लगी हुई थी और एक हार्ड ड्राइव लगी हुई थी। तो अभी जो करंट, और इसके बाद फिर मैं पीसी पे शिफ्ट हो गया, लैपटॉप मैंने सेल कर दिया, ठीक है। तो अब अब जो है ये मेरी कॉन्फ़िगरेशन थी कि टू जी बी कार्ड के साथ और सोलह जी बी रैम थी, आठ जी बी रैम के साथ भी काम चल पड़ता है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड है कि आपने कौन से सॉफ्टवेयर यूज़ करने हैं। मसलन अगर आप चाह रहे हैं कि मैं two G B RAM, two G B graphic card या एट जी बी के साथ मैं फ़ोटोशॉप भी रन करूँ, at the same time Illustrator भी रन करूँ और फिर प्रीमियर प्रो भी ऑन कर लूँ और साथ आफ्टर इफेक्ट को भी धक्का लगाता रहूँ, तो नहीं पॉसिबल, ठीक है। वो सिस्टम आपका जवाब दे जाएगा, वो स्लो हो जाएगा। तो उस वजह से आपको कॉन्फ़िगरेशन हाई रखनी चाहिए। मैंने ये गेमिंग पीसी थोड़ी करता हूँ गेमिंग, ज़्यादातर मैंने अपने काम रेंडरिंग के लिए रखा हुआ है, इसलिए इसका ग्राफिक कार्ड सिक्स जी बी है और कोशिश है मेरी ये कि इसको भी अपग्रेड किया जाए। और रैम ज़्यादा मैंने की हुई है ताकि स्लो ना हो, प्रोसेसिंग स्लो ना हो, काम स्लो ना हो।
तो किसी इंस्टीट्यूट से Graphic Designing करनी चाहिए या फिर ये डिपेंड करता है इंस्टीट्यूट कैसा है, ठीक है। मसलन अगर आपको एनसीए से सीखने को मिल रहा है तो ज़रूर ज्वाइन करना चाहिए, लेकिन ये है कि कोई नथु फतू अपनी अकेडमी खोल के बैठ जाए जिसको आपने कभी नाम ही ना सुना हो या कोई एक्सपीरियंस ना हो, ठीक है, तो फिर उसके पास अवॉइड करना चाहिए। और आप जाके वहाँ से उनसे पूछेंगे ना आप क्या सिखा रहे हैं, आपको वैसे उनकी बॉडी लैंग्वेज से पता लग जाएगा कि क्या आप क्या सीखने वाले हैं या वो कुछ सिखा भी सकते हैं कि नहीं। अभी फ़िलहाल मैं रेकमेंड करता हूँ आप Youtube से लर्न करें, यूडमी से लर्न करें, स्किल शेयर हैं, यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कोर्सेज़ हैं वहाँ पर पड़े जो फ्री में भी अवेलेबल हैं, कुछ हज़ार बारह सौ रुपये में भी मिल जाते हैं। तो कोशिश करें आप इन वेबसाइट से सर्च करें। गिग्स के कीवर्ड्स, कीवर्ड्स जो हैं वो आप एक दफ़ा टारगेट करके रख लें। थंबनेल्स अपडेट करने चाहिए। मैंने आपको बताया था कि जैसे कपड़े बेचते हैं ना फीमेल ख़वातीन के कपड़े, तो आप बाज़ार में जाएं तो हर हफ्ते या हर महीने उनका वो जो बाहर जो पुतलों के ऊपर उन्होंने कपड़े रखे हुए चेंज करते हैं, वो डिस्प्ले अपना चेंज करते रहते हैं। वो क्यों करते हैं? ताकि उनका जो पोटेंशियल कस्टमर है वो डिस्प्ले कपड़े देख के, डिस्प्ले वाला कपड़ा देख के एंटर हो उनकी शॉप के अंदर और उनके रेट्स पूछे और उनके नए कपड़े या उस डिज़ाइन के नए कपड़े पूछे, ठीक है। तो इस कॉन्सेप्ट को आपने समझ लेना गौर से कि एक कस्टमर जो उसकी गली से गुजरेगा, उस कपड़ों वाली गली से, और जब आपके डिस्प्ले के ऊपर कपड़े अच्छे लगे होंगे तो वो आएगा और बायर करेगा। लेकिन अगर आपको लगे कि अब मेरा कस्टमर शॉप के अंदर एंटर नहीं हो रहा, तो it means जो आपने डिस्प्ले पे लगाया है काम वो अच्छा नहीं है। वो ऐसा नहीं है कि उसके ऊपर क्लिक्स हों या कोई कस्टमर आपकी शॉप के एंटर हो, ठीक है। इस वजह से गिग्स की जो इमेजेस हैं वो आपको चेंज करनी चाहिए अगर उसके ऊपर रिस्पॉन्स नहीं आ रहा। I am seventeen years old, nice. फ़ी कितनी है? <laughs> फ़ी बहुत ज़्यादा है यार। सर आपसे कैसे कांटेक्ट करूं? आपका पर्सनल ट्रेनिंग के लिए सर फ़ी क्या है? फिर भी मैं ज्वाइन करना चाहता हूँ, कोर्स कौन सा है? यार कोर्स यही है, Graphic Designing है, फोटोशॉप, इलस्ट्रेटर, Freelancing, और इसमें टॉपिक्स है डिफरेंट जिसमें लोगो डिज़ाइन ये वो फीस वगैरह बहुत है। आप मुझे Instagram पे मैसेज कर दें। और अभी मैं वैसे ट्रेनिंग्स नहीं दे रहा किसी भी किस्म की, क्योंकि मेरी जो अभी जो ट्रेनिंग्स चल रही हैं वो ई रोज़गार के थ्रू चल रही हैं। अभी हमने लास्ट टाइम तकरीबन कुछ छः माह पहले हमने ट्रेनिंग्स दी थी दोनों भाइयों ने मिलके, और वो थी हमारी पर्सनल यहाँ पर ओकाड़ा में अपने सिटी में, और एक दो हमने सेशन भी किए थे जो फ्री वाले होते हैं, ठीक है। तो वो सीन है, अभी फ़िलहाल नहीं हम ट्रेनिंग्स दे रहे।
तनीर ग्राफिक रिवर से जो है अर्निंग का इंशाल्लाह वीडियो आ रहा है एक दो वीक्स लगेंगे उसके बाद मैं आपको। मेरी टीम में अगर शामिल होना है तो आपका काम बहुत क्वालिटी वाला होना चाहिए, कॉपी नहीं होना चाहिए, फिर मैं आपको टीम में शामिल करूँगा, अदरवाइज़ मैं <laughs> मेरी टीम में शामिल होना बड़ा मुश्किल है। सर डिज़ाइन कौन सा बेटर होता है, वेक्टर या? ऑब्वियसली वेक्टर डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा है, लेकिन हर डिज़ाइन की प्रॉपर्टीज़ या कस्टमर की डिमांड के ऊपर डिपेंड करता है। मतलब अगर तो काम आपका रेलिवेंट टू फोटोज़ है तो फिर फ़ोटोशॉप का काम है, रास्टराइज्ड काम अच्छा है, फ़ोटो एडिटिंग हो गया, स्किन एडिटिंग। लेकिन अगर काम लोगोज़ हैं, इलस्ट्रेशंस हैं, कार्टून्स हैं या फ्लायर्स हैं और वो वेक्टर फॉर्म में चाहिए कस्टमर को, तो फिर ऑब्वियसली फिर वेक्टर अच्छी चीज़ है, इलस्ट्रेटर का काम अच्छा है। How to bid on logos project on Fiverr, simple है यार इसमें, uh, जैसे आम औकात पे हम बाय रिक्वेस्ट सेंड करते वैसे ही है। सबसे पहले तो आपके पास गिग होना चाहिए लोगोज़ का और उसके इमेजेस जो हैं वो ये हो के क्लिकेबल हों, ठीक है, लोग देख के नोटिस करें और उसके ऊपर कोई ऐसी चीज़ लगी हो, जैसे मैंने अपने गिग के ऊपर एक पे लगाया ट्वेंटी फोर आवर्स डिलीवरी, ठीक है, तो अब उसमें मैंने एक प्रॉमिस किया हुआ ना चौबीस घंटे के अंदर अंदर डिलीवर कर दूंगा। इस तरह आप लिख सकते हैं twenty four hours delivery four concept या थ्री कॉन्सेप्ट। तो इस तरह की आप इमेज के ऊपर कोई स्टेटमेंट जब तक नहीं ना देंगे जो अट्रैक्ट करते हो आप कस्टमर को, तब तक नहीं मज़ा आना। फिर आप अपनी पहली दो लाइंस में कवर करें कि I am the perfect one, या ये जो आपने करवाई है लोगो या कंपनी का नाम लिखें बाकायदा कि आपकी कंपनी की ये कंपनी है, फॉर एग्जांपल Design Academy, ठीक है, आपकी कंपनी Design Academy का लोगो मैं बना सकता हूँ, kindly check my gig portfolio, या अगर कोई लिंक आपने देना है तो लिंक भी दे सकते हैं, और फॉर फर्दर आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, और बस छोड़ दें, ठीक है। रोज़ की दस हैं तो कोशिश करें अगर दस की दस सेंड होती हैं कर दें, ठीक है, तो आपको काम मिलेगा। लेकिन डिपेंड करता है आपने जो अंदर अपने गिग इमेजेस लगाए हैं वो कैसे हैं, उसके ऊपर क्या ऐसी चीज़ है जो कस्टमर देख के अट्रैक्ट हो जाए। बाकी रिव्यूज़ बड़े मैटर करते हैं, जिस गिग के ऊपर रिव्यूज़ हैं वो मेन पे रखें, उनको सबमिट करवाएं, वो ज़्यादा बेहतर है। और मोबाइल के थ्रू जो है ना वो लेस फंक्शंस हैं, कम फंक्शंस हैं, कोशिश करें पीसी के ऊपर आके बाय रिक्वेस्ट सेंड करें।
सर अपने डिज़ाइंस के लिए बेस्ट कलर्स कैसे चूज़ करें? यार आ, ये बड़ा अजीब सा क्वेश्चन है क्योंकि अगर तो हम अपने लिए डिज़ाइंस बना रहे हैं ना तो फिर जो आपको कलर पसंद है वो यूज़ कर लें। लेकिन अगर कस्टमर के लिए बना रहे हैं तो फिर कस्टमर से पूछना चाहिए, ठीक है? लेकिन अगर बिल्कुल ही एक आउट ऑफ़ दिस वर्ल्ड चीज़ लेके आए और आपको अंदाज़ा ही नहीं कि इसमें क्या कलर होना चाहिए तो फिर अब ये नहीं मैं कह सकता कोई कि आप ब्लू कलर यूज़ कर लें, ग्रीन कलर कर लें, रेड कर लें। आपके थीम के ऊपर डिपेंड करता है, आपके क्या चीज़ डिज़ाइन कर रहे हैं उसके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन सा कलर यूज़ करना चाहिए, ठीक है? तो ऐसा कुछ स्पेसिफिक नहीं है मैं आपको बता दूं कि यार नीला कलर यूज़ कर लो बहुत अच्छा होता है, <laughs> तो ये ऐसे नहीं है। चार बेसिक कलर्स हैं सी एम वाई के, अगर आप प्रिंट के लिए सियान मजेंटा येलो ब्लैक और उसके बाद वेब कलर्स आ गए, स्क्रीन कलर्स हैं R G B red green blue. अब ये ये तो इन्फॉर्मेशन सबको पता है, लेकिन आगे जो है कलर थ्योरी है वो इंशाल्लाह मैं वीडियो को लेके आऊँगा तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि हम किस किस्म के कलर्स यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन वही काम है कि आपके ऊपर डिपेंड करता है आपकी क्या पसंद है, अगर अपने लिए डिज़ाइन कर रहे हो और कस्टमर को क्या पसंद है और वो क्या बता रहा है, किस किस्म के कलर्स चाहिए उसको, ठीक है। और आपके डिज़ाइन के थीम के ऊपर डिपेंड करता है कि वो किस कैटेगरी में आता है। अपवर्क वाले चैनल का नाम है जी लर्न विद शजील, ठीक है। इम्मी खान सर आप एक ही काम कर रहे हैं कैसे बोर नहीं होते? यार बोर होता हूँ एंड गेम्स खेलता हूँ, Clash Royale, Call of Duty, लंबे रेस्ट पे भी चला जाता हूँ। लाइक आजकल जैसे है कि मैं रेस्ट पे ही हूँ, ठीक है। ऑर्डर्स बड़े कम आते हैं, बहुत कम आते हैं, लाइक बमुश्किल आप कह सकते हैं एक हज़ार दो हज़ार डॉलर होता है। लेकिन जब काम का मूड हो तो फिर काम, तो माइंड रिफ़्रेश कर लेना चाहिए, ब्रेक लगानी चाहिए, क्यों नहीं लगानी चाहिए, तो सबको साथ साथ ही है। सर यूडेमी से अच्छे कोर्सेज सेलेक्ट करने के लिए भी वीडियो बनाएं प्लीज़, या तहनीत मैं कोशिश करूँगा ऐसी कोई वीडियो बनाऊँ जिसमें यूडमी का कोर्स लेके आएँ। आप किसी भी अंग्रेज़ी अंग्रेज़ बंदे का कोर्स पकड़ लें, वो ज़्यादा अच्छा कंटेंट बनाते हैं, क्योंकि मैंने देखा है कि वो लोग ज़्यादा मेहनत करते हैं और कुछ ना कुछ ऑडियंस को देते हैं, स्पेशली अगर पेड प्रोग्राम उनका बाय करें, ठीक है। लेकिन मसला ये है कि जो हम पाकिस्तानीज़ हैं ना, वो they they just repeat same thing again and again. आज मैं आपको ये सिखाऊंगा तो नाज़रीन आपको ये सिखा रहा हूँ, तो नाज़रीन ये सिखा रहा हूँ, तो वीडियो अगर दस मिनट की हो तो उसमें पाँच मिनट वो जनाब साहब यही बकते रहते हैं, सॉरी कहते रहते हैं कि मैं ये सिखा रहा हूँ, हालांकि वो वीडियो स्टार्ट होते होते पाँच मिनट लग जाते हैं।
ठीक है? और वो at the end of the video आपको एक या दो मिनट की ट्रिक ही मिलती है। तो वो चीज़ मुझे ना गुस्सा दिलाती है और उनको, और उनके व्यूज़ भी बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि उनके थंबनेल्स बड़े अट्रैक्टिव होते हैं। पाँच मिनट का काम है, आप पचास डॉलर कमा लें। बिलीव मी और लोग इस तरह क्लिक कर रहे होते हैं और इस तरह उनके नीचे कमेंट्स आ रहे होते हैं ना उनकी वीडियोस के ऊपर और व्यूज़ एंड सो ऑन के पता नहीं, और बताते हैं कुछ भी नहीं, आप लिटरली वो जो जो चीज़ आप देख रहे होते हैं ना जब वो बता रहे होते हैं वो आप करेंगे भी ना तो आपको कोई आउटपुट नहीं मिलेगी। सर पहले मुझे Graphic Designing नहीं आती थी तो बहुत ऑर्डर थे, अब Graphic Designing आ गई है तो ऑर्डर आना क्लोज हो गए हैं। दीना मलिक यार आ, मसला ये है कि फाइवर प्लेटफॉर्म में थोड़ा बग्स वगैरह आजकल आए हुए हैं। दूसरा उनका एल्गोरिदम बड़ा आप कह सकते हैं शोखा सा हो गया है, कोई पता नहीं क्या चीज़ कहाँ से उठा के कहाँ पे फिट कर देता है। मसलन लास्ट वीक से मैं गौर कर रहा हूँ कि टॉप रेटेड को बेचारों को पीछे फेंका हुआ है और लेवल टू और लेवल वन स्पेशली और लेवल ज़ीरो वाले जिनके दो दो रिव्यूज़ हैं वो भी फ्रंट पेज पे शो हो रहे हैं। ऑन द अदर हैंड उससे पहले टॉप रेटेड फर्स्ट रो में थे, उसके बाद बाकी शो हो रहे थे। तो ये बिल्कुल रैंडम ही चल रहा है काम उनका, कभी किसी को आगे ले आते हैं, कभी किसी को आगे आगे ले आते हैं। तो अपनी टर्न का वेट करें और वो आएगी बारी आपकी, ठीक है, और फिर काम मिलना शुरू हो जाएगा। इट्स अ फन प्लेटफॉर्म, मैं तो अब यही कहता हूँ, it's it just fun platform है। अपनी बारी का वेट करें और जब तक बारी रहेगी उतना कैश उठा लें एंड देन ब्रेक पे चले जाएं। मैं इसीलिए रिकमेंड करता हूँ साथ एक और प्लेटफॉर्म ऐड करें, ठीक है, अपना अपवर्क कर लें, फ्रीलांसर कर लें, ये प्लेटफॉर्म्स भी अच्छे हैं। नहीं आप यासिर जो है ना फाइवर पर अपने सैम्पल्स सेंड नहीं कर सकते पर्सनली बाय रिक्वेस्ट के थ्रू। आप अपने लिंक सेंड कर दें, अगर वो अच्छा, अगर मोबाइल पे चेक कर रहा है और अगर उसे लगा अच्छा कि इसका लिंक है चेक करना करना चाहिए तो आप अपना वहाँ पे लिंक सबमिट करवा दें। और कोशिश करें जो लिंक्स फाइवर ने अलाउ किए हैं उनके ऊपर रख के आप अपना जो है ना वो बनाएं portfolio. Awareness private private session का अभी कोई नहीं सीन, ठीक है। और आसिम फिफ्टी के ही है आलमोस्ट हमारी फ़ीस जो है, ठीक है, जिसमें हम अडोबी इलस्ट्रेटर फोटोशॉप सिखाते हैं कम्प्लीटली, प्लस उसमें स्किल सिखाते हैं, प्लस फ्रीलांसिंग सिखाते हैं और सारी हेल्प करते हैं, ठीक है, ये सीन है। अभी तो रिसेंटली हमने कोई प्राइवेट सेशन नहीं करना, ना कोई प्लान है अभी तो, जस्ट फोकस ऑन Youtube कह सकते हैं, अपने ऑर्डर्स आजकल हैं काफ़ी तो उसके ऊपर फोकस है मोस्टली।
कैनवा यूज़ करना चाहिए अगर आप आ, कह सकते हैं कि फ़ोटोशॉप नहीं आता तो फिर आप कैनवा यूज़ कर लें। लेकिन कैनवा में बड़े लिमिटेड रिसोर्सेज हैं, ठीक है? तो मैं रिकमेंड करता हूँ जहाँ पे कैनवा पे आपने मेहनत करनी, थोड़ी मेहनत करके फ़ोटोशॉप सीख लें, वो ज़्यादा बेस्ट है। फाइवर पर बायर रिक्वेस्ट पर रिस्पॉन्ड करते वक्त क्या बातें जहन में रखनी चाहिए? यही रखना चाहिए कि मुझे ऑर्डर आना चाहिए, ठीक है? दूसरा ये कि आपने एक चीज़ आपने देखें, सर्विसेज हम क्यों देते हैं? सर्विसेज हम इसलिए देते हैं कि अगले की प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाए और फिर हमें पैसे मिलें। तो आपके जहन में यही होना चाहिए कि जो उसको प्रॉब्लम है, चाहे लोगो डिज़ाइन चाहिए, चाहे बैनर चाहिए, जो भी चाहिए, कि आप जो प्रोवाइड कर रहे हैं वो सबसे बेस्ट सोल्यूशन है। आपके जहन में ये होना चाहिए अगर आपकी क्वालिटी काम की अच्छी है। और उसको रियलाइज़ भी हमने यही करवाना होता है कि आपकी जो सर्विस है वो उसके लिए फ़ायदा मंद है। Give them some perks perks कह सकते हैं, और उनको ऑफ़र करवाएं कि मैं आपको चार लोगो कंसेप्ट देता हूँ, ठीक है, मैं आपको साथ फ्री बिजनेस कार्ड देता हूँ एज ए बोनस, ठीक है, एज ए फर्स्ट क्लाइंट, या इस तरह की ऑफ़र भी हम करवा सकते हैं, just to get grab their attention, ताकि वो थोड़ा टाइम इन्वेस्ट करें आपकी ऑफ़र के ऊपर और इंटरेस्ट शो करें। कैसे चेक करते हैं, क्या कैसे चेक करते हैं हीट? हीट कैसे चेक करते हैं यार, उनके डिफरेंट सॉफ्टवेयर हैं, जैसे है M S I burner, Riva tune, Riva tuner static server, ठीक है। इस वक्त सिक्सटी आ रहा है आ, मेरा जो ऑन स्क्रीन जो डिस्प्ले है। रिवा ट्यूनर अगर हम सर्च करें ना तो वहाँ पर हमारे पास ये इसका टेम्परेचर वगैरह शो हो रहा होता है। It is not receiving enough video to maintain smooth streaming, as such viewers will experience buffering. क्या सीन चल रहा है? कनेक्शन पुअर है। एक मिनट में स्ट्रीमिंग चेक करूं क्या मसला है। और तो ठीक है बिल्कुल।
ठीक है जी, ठीक है। Stream health is excellent, you not receiving enough video to maintain. लो जी, एक्सीलेंट हो गया, ठीक है जी, we are back, good good माशाल्लाह, ठीक है जी। आजकल तो क्लिक्स भी शो नहीं हो रहे, कैसे पता लगेगा? हाँ जी, आजकल बिल्कुल नहीं शो हो रहे। हालांकि मैंने उनसे सपोर्ट से बात भी की एक दो दफ़ा, तो उन्होंने कहा कि पीछे बैक एंड पे सारा कुछ नॉर्मली चल रहा है, we have bug और ये हम जल्दी फिक्स कर देंगे। तो there is no specific date कि कब आए डेट और वो कब फिक्स करें, लेकिन फिर भी पता लग जाता है आपको, आपका पहले दूसरे पेज पे गिग शो होना शुरू हो जाता है, तो आपको पता लग जाता है कि आपका गिग रैंक हो गया है। लोगो चैलेंज फॉर हर एपिसोड में आप उस पर क्रिटिक करें। हाँ करूँगा इंशाल्लाह मैं, आ, ये काम भी करना है यार इंशाल्लाह। और लोगो चैलेंजेस हो गए, डिज़ाइंस हो गए, जिस तरह भी है वो हम करेंगे। एक और मैं है कि मैंने एक कम्युनिटी टैब पे पोस्ट डाली है कि आप लोगों में से अपनी ब्रीफ्स, अपनी कंपनी है या अपना कोई ब्रांड है या कोई पेज है या अपनी फ्रीलांसिंग प्रोफाइल है, जो भी है, जिसका भी आपने लोगो डिज़ाइन करना है उसके मुझे ना ब्रीफ्स वगैरह सबमिट करवा दें। मैंने मैंने फॉर्म का लिंक दिया है, उससे ये होगा कि मेरे पास ब्रीफ्स आ जाएंगी, फिर मैं उसके ऊपर लोगो डिज़ाइन करना सिखाऊंगा, कोई वीडियोस लाइव रिकॉर्ड कर लिया करूँगा, यानी इस तरह अपलोड कर दिया करूँगा सारा प्रोसेस। तो आपको जिसका सिलेक्ट होगा उसको मैं लोगो फाइल्स भी सेंड कर दिया करूँगा, तो उसको लोगो मिल जाएगा और एक तरह की लर्निंग के लिए लोगों को वीडियो भी मिल जाएगी। तो मेरे फ़ोटो एडिटिंग बहुत कमाल की है, स्पेशली कलर करेक्शन, और मैं उसके लिए पेड वर्क कैसे पा सकता हूँ? Smart boy, there two ways. अगर तो आपका जो है Facebook अकाउंट है और पेज है, या तो आप डिफरेंट ग्रुप्स ज्वाइन कर लें, फ़ोटो एडिटिंग के रेलिवेंट और फ्रीलांसिंग के पेज ग्रुप्स हैं, और उसके अलावा there are so many groups in Facebook जहाँ पर जाके आप लोग अपना ना सर्विस वहाँ पर लिस्ट कर सकते हैं कि मैं फ़ोटो एडिटिंग बहुत अच्छी करता हूँ और ये वो सीन है, तो वहाँ पर हम जो है ना अपनी सर्विसेज दे सकते हैं। दूसरा, आप फाइवर पर भी अपनी सर्विसेज दे सकते हैं, और वहाँ पर रिस्पांस थोड़ा लेट है लेकिन आता है, लाजमी आता है, क्योंकि वहाँ पर कंपटीशन बहुत है। कंपटीशन तो वैसे ही मार्केट में इस वक्त बहुत हो गया है, लेकिन अगर आप करते रहें ट्राई तो ये आपको जो है आ, मिल जाएगा काम, ठीक है। All you have to do is to like अपने पॉपुलर करना है अपने आप को, ठीक है। जितना एक्सपैंड होंगी उतना ज़्यादा बेहतर है, ठीक है, जितना एक्सपैंड करेंगे अपनी सर्विसेज को।
यार Graphic Designing का करियर बस आप कह सकते हैं कि अगर आप न्यू हैं और किसी सॉफ्टवेयर हाउस में जाके काम करते हैं और आपको वो जॉब मिल जाती है तो आपको thirty to thirty five start मिलता है, ठीक है। लेकिन अगर आपका कोई दस बारह साल का एक्सपीरियंस और कोई अच्छा सॉफ्टवेयर हाउस मिल जाता है तो फिर आप sixty five to one lakh के दरमियान कमाते हैं इन पाकिस्तान। आउट ऑफ कंट्री भी आपकी स्किल्स लेवल चेक करके ही आपको बताते हैं कि आप कितने पानी में, और फिर आपकी जो है डिसाइड। आज से मुझे याद है कि आज से छः से सात साल पहले, आ, नहीं इससे भी पहले, आई थिंक 2014 या 15 में मुझे यूके की तरफ से था एक कल क्लाइंट ही ऑफर्ड मी फोर थाउजेंड डॉलर, ठीक है, पर मंथ, जो अगर आप बाहर की उनके जाके साथ काम करते हो। He was from UK. तो मैंने कहा आप फोर थाउजेंड डॉलर नहीं, आप मुझे पाउंड में पे करें, फिर मज़ा आएगा। तो ये जो है ना टोटली आपकी स्किल लेवल के ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या चीज़ उनको प्रोवाइड करें और कितनी क्वालिटी आपके पास है, कितना पोर्टफोलियो है बड़ा आपका। तो ये वक्त के साथ साथ आपको वैल्यू बनती है। सर अपनी क्रिएटिविटी को पीक तक कैसे लेके जा सकते हैं? क्रिएटिविटी को पीक तक ले जाने के लिए सबसे पहले मेंटली रिलैक्स होना है, दूसरा लोगों का काम देखना है, जितना हो सके उनको देखें, जांचें, उस तरह का बनाने की कोशिश करें और इंस्पिरेशन लें जितनी हो सकती है, ठीक है, और स्टे क्रिएटिव, बस ये यही मैं कह सकता हूँ, ठीक है। जितना मेंटली रिलैक्स होंगे आपका काम उतना बेहतर होना शुरू हो जाएगा। नाइस अरसलान भाई, अल्लाह का शुक्र है आप फिट हो। हाँ जी अल्लाह का शुक्र है जी, मैं बिल्कुल ठीक हो गया हूँ। और आपका कोर्स का ड्यूरेशन थ्री मंथ्स, थ्री मंथ्स है मेरा कोर्स का ड्यूरेशन। और, और मैं फ्रॉम लाहौर ज्वाइन कर सकता हूँ। यार मैं ओकाड़ा में रहता हूँ और अगर मैंने ट्रेनिंग्स दी तो ऑनलाइन ही दूंगा, तो फिर आप ज्वाइन कर लेना, ठीक है। और ऑनलाइन ट्रेनिंग्स की मैं फ़ीस शायद कम लूँ। भाई आप माशाल्लाह बहुत अच्छी वीडियोस बनाते हैं, thank you कमर भाई। आ, सर किसी बाय रिक्वेस्ट की रिक्वेस्ट देखने के बाद हम अपने सर्च बार में जाकर उसमें एसएमएस कर सकते हैं और सैंपल दिखा दें। नहीं, देयर इज़ नो पॉसिबिलिटी, ठीक है, कि आप बाय रिक्वेस्ट को देखें, नाम पता लग जाए आपको और वो उसका प्रोफाइल ओपन करके अगर उसके पास कॉन्टैक्ट का बटन शो हो रहा है तो ठीक है। जैसे एक फाइव लिटिक्स है एक्सटेंशन, अगर आप वो ओपन करके, ठीक है, और वहाँ पर लगाएं ना, अगर हम के आ, वहाँ पे जाके हम चेक कर सकते हैं उसका यूज़र नेम बायर का, तो अगर उसकी प्रोफाइल पे जाके कॉन्टैक्ट का बटन शो हो then we can send him message, लेकिन अगर शो नहीं हो रहा तो फिर हम कैसे सेंड करेंगे? तो ये डिपेंड करता है कि वो बायर और प्लस सेलर है कि नहीं, ठीक है।
तो फिर ही मैसेज होगा। अदरवाइज़ ये अच्छी अप्रोच नहीं है, स्पैम में आ जाएंगे और आपको वार्निंग भी आ सकती है कि आप खाम खा उसको मैसेज कर रहे हैं, अगर आप इंटरेस्टेड भी नहीं है, वो बंदा आपके काम में इंटरेस्टेड भी नहीं है, तो स्पैम में रख के आपको वार्निंग भी आ सकती है। तो इस चीज़ का भी ख्याल रखना है। इलस्ट्रेटर सीखना ज़रूरी होता है as a professional graphic designer. Illustrator इसलिए ज़रूरी है कि अगर कोई ब्रांडिंग का क्लाइंट आता है तो वो मोस्टली लोगोज़ वगैरह बनवाता है, तो लोगोज़ तो आपको इलस्ट्रेटर में बनाने पड़ते हैं, वो वेक्टर फाइल चाहिए, यानी कि वेक्टर आर्ट के लिए इलस्ट्रेटर और रास्टराइज या फोटो एडिटिंग या फ़ोटोज़ के रेलिवेंट काम जितना भी है तो वो हम फोटोशॉप मैं रिकमेंड करता हूँ, दोनों ज़रूरी हैं। अपवर्क पर तरले मिन्नतें करके काम लेके लिया जा सकता है यार। Upwork is very professional platform right now, और इस तरह की हरकतें वैसे अच्छी नहीं लगती। आ, मैं वही रिकमेंड करूँगा, आप जो है एक वीडियो है हमारी how to यानी प्रपोजल राइटिंग की है एक वीडियो मेरी, अगर आप वीडियोस में जाके चेक करें बाय शजील अफजल, ठीक है, तो वो अगर आप जाके चेक करें तो वहाँ पर उसने पूरा प्रोसीजर अपना सीक्रेट फार्मूला बताया कि किस तरह बिड करनी चाहिए, ठीक है। तो अगर हम वो प्रोसीजर फॉलो कर लें तो होपफुली आपको ऑर्डर आना शुरू हो जाएंगे उसके ऊपर। पीसी के स्पेक्स मैंने बताए हैं यार, बहुत दफ़ा बता दिए अब तो पीसी के स्पेक्स। अच्छा जी सर, आपके मोस्टली Youtube के व्यूवर्स जो हैं वो न्यू है फाइवर पर, और आप ऐसे क्यों नहीं आ, करते, आप ऐसे क्यों नहीं करते कि कॉर्नर्स के पोर्टफोलियो उठा दें और उनमें से मिस्टेक निकालें ताकि उनसे इंडिविजुअल का फ़ायदा हो जाए बाकी बिगनर्स को भी। ठीक है, ऐसा कुछ करते हैं इंशाल्लाह, मैं कोई ऐसी क्वेरी लाजमी ऐड कर लूँगा और फिर हम जो है ना वो आ, कर सकते हैं, ये वाला काम भी कर लेंगे, ये कौन सा मुश्किल है, ठीक है। एग्जाम्पल वर्क आपने देखना है तो वो बिहांस है, ग्राफिक रिवर है, ड्रिबल है, यहाँ से हम काम आ, कर सकते हैं। ड्राइंग कैसे सीखें यार, बहुत सारी वीडियोस हैं वहाँ पर Youtube के ऊपर, तो वहाँ से हम सीख सकते हैं, ठीक है। सर डिज़ाइन करने के सामने करते समय वीडियो हमारी ब्रेक हो रही है, पता नहीं क्या मसला है। सर डिज़ाइन करते समय पे सर आइडिया नहीं आता, माइंड स्टक हो जाता है, प्लीज़ सर ब्रीफ दो कुछ, प्लीज़ रिप्लाई। अच्छा जी मोदी कृणाल, डिज़ाइन करते वक्त ना आप कह सकते हैं कि हम कौन सा आसमान से लेकर उतरे हैं अपना क्रिएटिव माइंड या उतने आइडियाज़, तो उसके लिए हमें देखना पड़ेगा फिर। तो बिहांस है, गूगल है, आप जो चीज़ बना रहे हैं उसके रेलिवेंट सर्च कर लें। फॉर एग्जांपल हेल्थ के रेलिवेंट फ्लायर बना रहे हैं तो आप हेल्थ फ्लायर्स गूगल करें और इसके रेलिवेंट हेल्थ डिज़ाइंस लिख के सर्च करें, तो अब बहुत ज़्यादा आइडियाज़ आपको मिलना शुरू हो जाएंगे। अब उनमें से ये है कि आप कॉपी ना करना शुरू करना, डिटो कॉपी लगा दी, किसी का आप एलिमेंट उठा के लगा सकते हैं, किसी की दुम लगा दी, किसी का आंख लगा दी, किसी का पाँव लगा दी, ये ये हिसाब होना है, ठीक है। अगर आपने ऐसा आ, करना है सर, खुद से कुछ आना शुरू होना तो वो टाइम लगता है। खुद से कब आता है? जब आप देखना शुरू करते हैं लोगों का काम, ठीक है। लोगों का काम देखेंगे तो ही आपके अंदर वो चीज़ बनाने की ख्वाहिश होगी, या आपको पता लगेगा कि यस ये चीज़ ऐसे बना सकते हैं हम, ठीक है। तो ये प्रोसीजर है सारा कि काम आप दूसरों का देख के लर्न करेंगे। ऐसा नहीं होता कि कोई चीज़ आपको किताब बता दी, बल्कि किताब भी हम देख के करते हैं, या कोई पानी का गिलास वो पिला दिया और क्रिएटिविटी जाग गई आपकी, ऐसा नहीं है सीन। लोगों का काम जब तक नहीं देखेंगे आपको काम नहीं आना। ब्रीफ्स क्या होती हैं? ब्रीफ्स आपको कस्टमर की तरफ से जो डिस्क्रिप्शन मिलती है, ठीक है, उसको हम ब्रीफ कहते हैं, उसको हम कहते हैं, ठीक है। तो ये डिस्क्रिप्शन को आप ब्रीफ कहते हैं। कस्टमर आपको बताता है कि ये ये मुझे चाहिए, वो ब्रीफली आपको डिस्क्राइब करता है कि ये चीज़ें चाहिए, तो वो उसको हम ब्रीफ कहते हैं। एक टेक्स्ट फॉर्म की शक्ल में हो सकता है, वीडियो की फॉर्म में हो सकता है, इमेज की फॉर्म में हो सकता है। तो वो जो डाटा मिलता है आपको डिज़ाइन बनाने के लिए। ब्रीफ कहाँ पर सेंड करना है? आ, मुझे अच्छा लोगों की ब्रीफ सेंड करनी है, वो आप कम्युनिटी टैब पे जाएं तो वहाँ पर रिसेंट पोस्ट है, वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ पर आप जाके सेंड कर सकते हैं। पी के सोल कहता है अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर ड्राइंग कैसे सीखें? मैंने आपको बता दिया है कि Youtube से सीख लें, बहुत सारे Youtube चैनल हैं, मैं भी अक्सर फॉलो करता हूँ उनको और वहाँ से ड्राइंग्स वगैरह उनकी देख रहा होता हूँ और कुछ टिप्स वगैरह भी ले रहा हूँ। अब शजील के चैनल के नाम बता दें। लर्न विद शजील, शरजील नहीं है ये शाजील है, S H A J W L, learn with Shajeel. अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम फुरकान भाई, कैसे हैं आप?
हाँ जी, इंशाल्लाह जब पेड ट्रेनिंग हम स्टार्ट करेंगे तो मैं चैनल पर भी नोटिफाई कर दूंगा, तो जिसने करना है वो गाइस वो लोग ज्वाइन कर सकते हैं। यार आहिस्ता आहिस्ता मैंने वो सारा कंटेंट वैसे ही चैनल पर ले आना है, तो आप लोगों की पेड ट्रेनिंग की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पेड ट्रेनिंग का ये होगा कि बस मैं अवेलेबल होऊंगा साथ साथ आपके हेल्पिंग के लिए चौबीस घंटे, तो बस ये फ़र्क होता है। बाकी सारा कुछ कंटेंट मेरी कोशिश है कि चैनल पर ही लेके आ जाऊँ। भाई कभी फ़ोटो का पोर्ट्रेट बनाना सिखाएं ना, क्योंकि आप एक एक पॉइंट बताते हैं, आपकी वीडियो देख के हम साथ साथ प्रैक्टिस करें तो एक ही बार समझ आ जाती है, जब किसी दूसरे चैनल पर ऐसे सीखने को नहीं मिलता। यार मेरी कोशिश है मैं इंशाल्लाह लेके आऊँगा पोर्ट्रेट का, थोड़ा मुश्किल काम है लेकिन लेके आऊँगा इंशाल्लाह। ज़रा इलस्ट्रेटर और फोटोशॉप को डेली पाँच टू सिक्स दें तो कितना टाइम में आ, आ जाएंगे? आसिम आप इसको स्टेप बाय स्टेप लर्न करें, पहले इलस्ट्रेटर कर लें या फ़ोटोशॉप कर लें, एक एक महीने में ये आ जाते हैं, ठीक है ना। दो माह में आपको सॉफ्टवेयर आ जाएंगे। काम सीखने में टाइम लगता है, चीज़ें कैसे डिज़ाइन करनी इस पर टाइम लगता है, तो एक डेढ़ माह उस पर भी लगा लें तो चौथे पाँचवें मंथ आप, यानी कि आप टोटल कर लें मैक्सिमम मैक्सिमम छः माह में आप एक आप अच्छे नहीं नॉर्मल डिज़ाइनर तो बन ही जाएंगे, ठीक है। तो छः माह का टारगेट रखें, दो सॉफ्टवेयर लर्न करें, प्लस काम लर्न करें, प्लस Freelancing लर्न करें, ये आपके लिए बेस्ट है अगर आप ऑनलाइन अर्निंग स्टार्ट करना चाहते हैं। क्योंकि पॉडकास्ट में फ़ोटोज़ का कार्टून और पोर्ट्रेट का काम बहुत देखा है, बस कभी इस पे भी सिखा दें प्लीज़। हाँ जी इंशाल्लाह लाजमी सिखा दूंगा। Love from Bangladesh, thank you. और गया मोंडोल, लव फ्रॉम पाकिस्तान, ठीक है। <laughs> वेक्टर आर्ट ऑफ सिंपल कैसे डिफाइन करेंगे with example? Vector art of simply, simply कैसे डिफाइन करेंगे? मुझे आपका क्वेश्चन ही समझ आया। अवेयरनेस सर मुझे समझ नहीं आता कि किस तरह का डिज़ाइन बनाऊं। देखें पहले तो आप डिसाइड करें आपने बनाना क्या है। सबसे पहले आप डिसाइड करें कि आपने बनाना कि लोगो डिज़ाइन है, कार्ड है, फ्लायर है। उसके बाद फिर आपने डिसाइड करना होता है कि किस स्टाइल का बनाना है, और अगर स्टाइल आपको नहीं पता लग रहा है तो गूगल कर लें, ठीक है। स्टाइल हो गया, कैटेगरी होगी और थीम हो गया, ठीक है। ये तीन चार चीज़ें होती हैं जो हमने देखनी होती हैं। कैटेगरी मतलब आप किस बिज़नेस को टारगेट कर रहे हैं, थीम मतलब उस बिज़नेस के आ, किस नेचर को टारगेट कर रहे हैं, बिगनर है, प्रोफेशनल है, मिड लेवल का है, या उस कंपनी के ऊपर कोई लाइक आप कह सकते हैं कोई थीम आपने बनाना है, क्रिसमस के रेलिवेंट कोई थीम है या ईद के रेलिवेंट है, या आप कह सकते हैं कोई और हो गया जैसे ईस्टर हो गया, तो उस कंपनी का फॉर एग्जांपल कंपनी जो है वो बनाती है कपड़े बच्चों के, और वो उसने कपड़े बेचने हैं ईस्टर पे, तो अब जो उसका फ्लायर होगा relevant to kids, clothing and Easter, तो तीनों का एलिमेंट बनाकर आप अपना डिज़ाइन क्रिएट करेंगे। तो ये तरीका होता है जब भी आप किसी डिज़ाइन को स्टार्ट करते हैं। ओके जी, नेक्स्ट हमारे पास, मैं ख़ुद भी एक यूट्यूबर हूँ और मैं बहुत वीडियोस देखता हूँ, मगर मुझे आपके जैसे टीचर नहीं मिला, इसलिए आपके चैनल पे न्यू न्यू वीडियोस का वेट रहता है। यार मेरी कोशिश है मैं लेके आऊँ, लेकिन थोड़ा सा स्लो हूँ, लेकिन इंशाल्लाह with the passage of time ये भी काम तेज़ हो जाएगा और बहुत सारा कंटेंट आएगा। सर डिज़ाइनिंग कैसे स्टार्ट करते हैं यूट्यूब से फ़िलहाल? यार आ, देखें, मेरे से सीनियर यूट्यूबर हैं जी एफ एक्स मेंटर, उनका पूरे पूरे कोर्सेज ऑलरेडी बने पड़े हैं। मैं अभी स्टार्ट हूँ मेरे, लेकिन मेरा मोस्टली होता है कि मैं काम सिखाऊं, टूल के साथ काम सिखाऊं। टूल्स लर्न करने आप वो वहाँ पे चले जाएं, काम आपने सीखना है तो मेरे चैनल सीख लें। There are thousands of channels of English people as well जो लोग काम सिखा रहे हैं, टूल सिखा रहे हैं। एक टूल पकड़ा है उसको दस वीडियोस देखें, पांच वीडियोस देखें, ताकि वो टूल आपके जहन में बस जाए, ठीक है ना, प्रो हो जाए आप उस टूल में, तो फिर नेक्स्ट टूल पकड़ लें। इस तरह हम स्टेप बाय स्टेप सारे टूल, सारी चीज़ें हम लर्न कर सकते हैं। मेन्यू डिज़ाइन सिखा दूंगा यार, मेन्यू डिज़ाइन तो बहुत आसान है। सर प्ले स्टोर पर से हम डिज़ाइन ऐप इंस्टॉल कर सकते हैं? किस चीज़ की ऐप आपने इंस्टॉल करनी है? नहीं, देखिए आप में से जो लोग क्वेश्चंस पूछ रहे हैं ना वो वेट किया करें, क्योंकि यहाँ पे डिले आता है, प्लस मैंने हर बंदे की क्वेरी का जवाब देना होता है। अभी तो कम है, तकरीबन तीस बत्तीस लोग व्यू करते हैं, ठीक है, तो इसलिए क्वेश्चंस ज़रा स्लो स्लो हैं। अभी कल अगर हमारे पास कम्युनिटी बढ़ती है, ग्रो करती है कल, तो फिर तो इस तरह लाइन लगी होनी है, तो पता नहीं कितने लोगों के क्वेश्चन मिस हो जाया करेंगे। तो इस चीज़ का आपने जहन में रखना है कि कल अगर लोग ज़्यादा होते हैं और आपका क्वेश्चन गुजर जाता है तो फिर एडवांस में मैं आपसे अपोलोजाइज़ करता हूँ, ठीक है। <laughs> यार मुझे यूआई डिज़ाइन के कॉन्सेप्ट्स जो हैं पता हैं, लेकिन मैं प्रोफेशनली होता नहीं हूँ, एक्सपीरियंस नहीं हूँ यूआई यूएक्स में, तो इसलिए मैं उसको हाथ भी नहीं लगाता, ठीक है। मैंने ज़िंदगी में एक या दो ऐप्स डिज़ाइन की हैं, वो एक सॉफ्टवेयर हाउस में काम करता था वहाँ पे की, और एक मेरा क्लाइंट था उसके लिए की, बस, और वो भी उसके कहने पे, वरना मैं इंटरेस्ट नहीं लेता क्योंकि मुझे पता नहीं ना इनके रूल्स। बाकायदा एक चीज़ होती है उसको फॉलो अप करना होता है एक चीज़ का देख के, और एक्स डी आजकल एक एडोबी एक्स डी, वो मुझे नहीं आता, ठीक है, मैंने उसको ज़्यादा लर्न नहीं किया, तो इस वजह से मैं उस चीज़ को नहीं छेड़ता। हालांकि अगर हम फ़ोटोशॉप के अंदर ही काम स्टार्ट करें तो बहुत सारी चीज़ें हैं। ये यूआई के जो है यूआई डिज़ाइनर freelancing कर सकता है, ठीक है अनस यूआई फ्रीलांस डिज़ाइनिंग है। आ, अगर कोई चैनल मिला मुझे यूआई का तो मैं आपसे लोगों से लाजमी शेयर करूँगा। तो अभी फ़िलहाल मेरे जहन में कोई नहीं आ रहा। अस्सलाम वालेकुम जी वाह सायरा सजाद कह रही अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम कैसी हैं आप? बहुत शुक्रिया भाई। वेब बैनर फ्लायर ब्रोशर और इसके ट्यूटोरियल आ रहे हैं तहनीत इंशाल्लाह आप जल्दी आपको मिलना शुरू हो जाएंगे। Your live and your tutorials are best, very easy to understand. I love your videos. Thank you Tamim. Sir FSc के बाद डिज़ाइनिंग की स्टडी होती है, आपको किसी एकेडमी से लर्न करना पड़ेगा या कोई ऑनलाइन मेंटर है तो उससे लर्न कर लें, Youtube के वीडियोस हैं उससे लर्न कर लें। मैट्रिक के बाद या एफएससी के बाद आप ख़ुद से लर्न कर सकते हैं और I think courses वगैरह हैं, कोई डिग्री नहीं है। डिग्री करनी है तो फिर वो I think NCA से कर, होती है और वो बड़ी फ़ीस लेते हैं यार, बहुत फ़ीस लेते हैं वो। जी एफ एक्स मेंटोर पर जस्ट टूल्स हैं और कोई बता दें यार, फिर आपको खुद सर्च करना पड़ेगा। अगर मेरे चैनल पर वो कुछ आपको हेल्पिंग मटेरियल मिलता है तो वहाँ से आप देख लें, और वरना आप लिखें flyer Photoshop tutorial, flyer design Photoshop in Photoshop, इस तरह के आप क्वेरीज डाल के Youtube से लर्न कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा डाटा मिल जाता है, बहुत ज़्यादा वीडियोज़ मिलती है। सॉफ्टवेयर को लर्न करने के बाद आपने अगर तो Youtube पे करना है, सीखना है, तो फिर आप क्वेरीज डाला करें। मसलन आज आप एक चीज़ इरादा कर लें कि इस हफ्ते मैंने बिज़नेस कार्ड सीखना है, तो आप हर रोज़ उठ के एक बिज़नेस कार्ड डिज़ाइन करें, और कैसे डिज़ाइन करना है वो आप कोई ना कोई ओपन कर लें वीडियो, साथ साथ बनाना शुरू करें, तो आपको आहिस्ता आहिस्ता, नहीं नहीं कि एक लिस्ट बना लें, फ्लायर मैंने डिज़ाइन करना सीखना है, ब्रोशेस करना है, फिर उसके बाद बिजनेस कार्ड है, फिर उसके बाद ब्रांडिंग है एंड सो ऑन, ठीक है। तो आहिस्ता आहिस्ता आपको इस तरह लर्न करने को मिलना शुरू हो जाएगा, काम लर्न करना शुरू कर देंगे आप। लोगों के ट्यूटोरियल्स हैं यार मेरे मेरे आप चैनल पर गौर नहीं कर रहे, लोगों के ट्यूटोरियल्स अवेलेबल हैं। और यहाँ पर मैं अगर लेकर आऊँ आपके पास, ठीक है, चैनल का प्रीव्यू लेके आता हूँ अगर स्क्रीन पर आ जाए, ठीक है। यहाँ आपके पास शो हो रहा होगा, तो ये प्लेलिस्ट में जाएं आप, प्लेलिस्ट में जाके एक तो ये आपने देखना है logo design step by step process, ठीक है। तो ये एक यहाँ पर दो वीडियोस पड़ी हैं इसके अंदर, ये बहुत ज़बरदस्त वीडियोस हैं। इसके अलावा मेरे पास यहाँ पर logo design tutorials in Urdu हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको मिल जाएंगे एक दो तीन चार, तकरीबन कोई आठ दस वीडियोस हैं, ठीक है। ये आप देखें, इस पर आपको बहुत ज़्यादा हेल्पिंग जो है वो मिल जाएंगे, ठीक है, ट्यूटोरियल तो यहाँ पर आपको मिलेंगे, ठीक है। ये मैंने आपको दिखा दिया है। बाकी इंशाल्लाह आते रहेंगे और साथ साथ आ, मैंने कौन सा भी रुकना है, ठीक है। Graphic Design के लिए एनिमेशन सीखना क्या ज़रूरी? नहीं, बिल्कुल नहीं ज़रूरी। एनिमेशन एक और ही फील्ड है, सेपरेट फील्ड है सर। इसी वजह से ना आपसे भी सारे क्यों कर रहे हैं, क्योंकि कल को आपके मिलियन सब्सक्राइबर होने हैं, फिर आपने वो मुश्किल से करना है। नहीं करूँगा यार, इंशाल्लाह करूँगा। फिर हम Q N A, Q and N A जो है क्वेश्चंस वगैरह वो हम वीकली रख लेंगे, उसमें आपको पहले क्वेश्चन ले लिया करूँगा और वीकली मैं कोई वीडियो बना के अपलोड कर दिया करूँगा या लाइव आके रिप्लाई कर दिया करूँगा। Sir you are looking cute. <laughs> अब बात आ जाए अजीम, वेट करेंगे ब्रो फ्लायर और बैनर्स की डिज़ाइनिंग। हाँ जी इंशाल्लाह इंशाल्लाह। सर लैंप कितने का है के लिए है आपने? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, good work Azeem Anjum. Uh, I have asked you before to point out mistakes from beginners portfolio. My Fiverr profile uh, portfolio is Tanzeel. In future, if you have any plans for the, please do consider my portfolio. Thanks in advance. Uh, यार ये इंशाल्लाह ये काम मैं करूँगा, ठीक है। और आप लोगों से ना एक फॉर्म ही फिल करवाऊंगा, जिस तरह आज मैंने फॉर्म दिया ना एक, आप जाके चेक करें तो वहाँ पर आप फॉर्म फिल कर सकते हैं फॉर्म अगर आपने लोगो डिज़ाइन करवाना है अपना, ठीक है। तो वहाँ पर जाके इस तरह एक फॉर्म मैं आपको दूंगा, तो वहाँ पर आप लोग अपना फाइवर की प्रोफाइल वगैरह सबमिट करवा के मैं रिव्यू कर दिया करूँगा लाइव, किसी एक बंदे की दो बंदे की प्रोफाइल्स। तो इस तरह एक वीडियो भी बनती रहेंगी, प्लस आपको आ, उसका फ़ायदा भी होता रहेगा, ठीक है। ये काम इंशाल्लाह मैंने नेक्स्ट वीक से स्टार्ट कर देना है। तो ये बैकग्राउंड कैसे ब्लर किया हुआ है आपने अपने अपना पता नहीं यार, ये कैमरा लगाता हूँ खुद ही ब्लर हो जाता है। सर हेल्प की है आपने चैनल्स के मिल रहा है, I love you, thanks यार। Sir your way of teaching is amazing, Allah bless you sir, thank you. Azeem ने छित्तर खाने हैं मेरे से।
Okay, can we make a logos poster बनाए? नहीं, हम लोगोज जो हैं मैं रिकमेंड करता हूँ फोटोशॉप में नहीं बनाए, इलस्ट्रेटर रिकमेंड करता हूँ इसके लिए। बैनर्स बना सकते हैं, we can create posters as well. लेकिन अगर पोस्टर जो है वो इलस्ट्रेशंस, इलस्ट्रेशन के ऊपर बेस करता है फिर मैं रिकमेंड करता हूँ अडोबी इलस्ट्रेटर बनाएं। लेकिन अगर उसमें फ़ोटोज़ वगैरह हैं, टेक्स्ट हैं और थोड़े बहुत ग्राफिक्स हैं, जैसे बॉक्सेस लगाने हैं, रेक्टेंगल सर्कल्स वगैरह लगाना, तो फिर फोटोशॉप ही जिंदाबाद है। मैं कटिंग इधर से जो है ये गली में नाई बैठा है उससे करवाता हूँ, अजीम अंजम, ठीक है। एम फजल दीन सर विज़िट करके बताएं प्लीज़, फाइवर का अकाउंट आज ही क्रिएट किया है। यार अगर, अगर तो उसके ऊपर आपने क्रिएट किया है ना, ठीक है, तो मैं देख लेता हूँ। दो गिग्स डालें आपने और एक आपका है फ्लैट मिनिमल लोगो, और लोगो जो उसके ऊपर लगा है वो बिल्कुल भी अट्रैक्टिव नहीं है। दूसरा आपकी जो इमेज लगी है ना उसके ऊपर डीपी जो आपकी लगी है यार, उसमें थोड़ा स्माइल ऐड करो, ठीक है, उसमें थोड़ी इस पर बहुत सीरियस आपने वो लगाई हुई है, तो कोशिश करें कि अपना जो फ्रंट इमेज है दोनों इमेजेस का वो चेंज करें, थोड़ा अट्रैक्टिव लगाएं, you will get more response, ठीक है, ज़्यादा आपको जो है रिस्पॉन्स मिलेगा। बाकी ऑल द बेस्ट यार। आपने अकेडमी स्टार्ट करनी है, हालात ठीक होंगे तो इंशाल्लाह सायरा मैं अकेडमी स्टार्ट करूँगा और आपको बता दिया जाएगा। नेक्स्ट वीडियो मैं जो है वो फ़ोटोशॉप की क्लास ही है सिलेक्ट एंड मास्क के ऊपर, और उसके बाद टाइपोग्राफी की है, ठीक है जी, और स्टेप बाय स्टेप आएंगी सारी। सो नेक्स्ट वीडियो है क्लास 11 सिलेक्ट एंड मास्क, फिर टिप्स फॉर फॉर टाइपोग्राफी है, उसके बाद फिर क्लास आएगी और उसके बाद आएगा logo design from the given brief from audience या क्लाइंट, ठीक है। उसके बाद आएगा रेलिवेंट टू लोगोज है नेक्स्ट वीक इंशाल्लाह, सारे लोगोज के रेलिवेंट है, फिर फोटोशॉप की क्लास है, फिर एंड सो ऑन, बहुत सारी हैं। 21 वीडियोस तकरीबन हैं हमारी जो आने वाली, जिसके टॉपिक्स रेडी हैं, जिसकी स्क्रिप्ट्स रेडी हैं, ठीक है। वेले बैठे मैं यही काम किया है। <laughs> सर मैंने डीएसएलआर लेना है, कौन सा लूँ, कुछ समझ नहीं आ रहा, please guide. Azeem Anjum is is an amazing photographer, ठीक है, और इस बंदे के कहने पे ये मैंने कैमरा लिया था, ये मैं आज आपको बता दूँ, ये जो जो बंदा शौकियाँ मार रहा है तो इस बंदे के कहने पे ये मैंने कैमरा और ये जो लेंस लगा हुआ है इसी बंदे के कहने पे लिया हुआ है, और he is very good at photography. तो अब ये आके शुगर लगा रहा है, ठीक है। <laughs> सर अगर आप अभी लाइव मेरा फाइवर का पोर्टफोलियो खोल कर कोई जनरल गाइड लें तो टिप्स दें इम्प्रूवमेंट के लिए, तो इस लिंक इज़ अच्छा यार, चलो ये वाला भी काम आपका कर ही दें। देखिए एक्चुअली ना फिर सब ने शुरू हो जाना, इसलिए मैं किसी का अभी चेक नहीं कर रहा, लेकिन आप बार बार कह रहे हो तो मैंने ओपन कर दिया। ओके जी, thank you. आप लाइव भी करते हैं? मैं तो लाइव भी करता हूँ, मैं ऑफलाइन भी करता हूँ। I am waiting, typo typo आ जाएगी इंशाल्लाह। मैं फ़ोटोशॉप भूल रही हूँ तो आप प्रैक्टिस करते रहें, there are so many video सारा। और आप एक मेरा छोटा सा भी आ, है कोर्स भी है फ़ोटोशॉप का भी स्टार्ट हुआ हुआ, आठ दस वीडियोज़ आई हैं, वो भी देख सकती हैं आप। सर मिल नहीं रही, आप अपवर्क चैनल का बता दें प्लीज़। यार मैं लिंक देता हूँ आपको, ठीक है, लिंक देता हूँ, लर्न विद शजील। बाकी यार उसका तो आ, सच में आता ही नहीं है। <laughs> ये मैं उसे बताऊंगा कि यार उसका तो लिंक ही नहीं आ रहा। नहीं जी, लिंक मैंने इधर पेस्ट किया है और ये है चैनल। अगर आप अपवर्क के रेलिवेंट हेल्प चाहिए आपको तो वो आप यहाँ से दे सकते हैं, ठीक है। चालीस से पचास क्लासेस होंगी आसिम अली इसके फ़ोटोशॉप की, अभी तो बहुत पड़ी हैं, बहुत ज़्यादा पड़ी हैं अभी तो। Sir I love you sir. Sir vector image को काइंडली डिफाइन कर दें विद एन एग्जांपल, उसके लिए कौन सा सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं and reason of using that software awareness. यार वेक्टर इमेजेस, इमेजेस और फिर वेक्टर्स, ये दोनों अलग अलग फॉर्म्स हैं। वेक्टर ऑब्जेक्ट कह सकते हैं, वेक्टर ऑब्जेक्ट्स जो हैं हम अडोबी इलस्ट्रेटर में डिज़ाइन करते हैं, ठीक है। और एग्जाम्पल्स क्या हैं, लोगोज हो गए जैसे, ठीक है, जिनका एग्जाम्पल इसकी सबसे बड़ी ये कि जिस ग्राफिक्स के आप बड़ा करते रहें साइज़ और वो इलस्ट्रेटर में डिज़ाइंड हो तो वो वेक्टर है, ठीक है, ये है। और रीज़न क्यों यूज़ करते हैं, ताकि उसका साइज़ बड़ा करते रहें तो वो पिक्सलेटेड ना हो, फटे ना, ठीक है। उसको हम कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, बड़ा बिल बोर्ड के ऊपर भी और छोटी किसी ऐप के ऊपर या किसी बैनर के ऊपर भी साइज़ रिसाइज़ कर सकते हैं। इस वजह से हम जो है अडोबी इलस्ट्रेटर या वेक्टर फॉर्म के ऑब्जेक्ट्स जो है वो हम यूज़ करते हैं, ठीक है।
हाँ जी स्टील भाई नॉट कमिंग स्लो एग्जैक्टली आता है आता है लर्न विद शजील लिखे हैं। हाँ जी, वो मैंने लिखा है, आ गया है। आ गया है लिंक भाई। सर, मैं freelancing फाइवर अपवर्क स्टार्ट करना चाहता हूँ। क्या मैं सिर्फ यूट्यूब वीडियोस देख के फोटोशॉप में इलस्ट्रेटर सीखना सकता हूँ? प्लीज़। हाँ जी, बिल्कुल, अगर आप सिर्फ फ़ोटोशॉप और इलस्ट्रेटर ही सीख लें यूट्यूब के देखते रहें तो आपको आ जाएगा, ठीक है। मेरे कई ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने पहले ही जिन्होंने सीखा हुआ था फ़ोटोशॉप और इलस्ट्रेटर, और मोस्टली उन्होंने यूट्यूब से सीखा है, और जस्ट फ्रीलांसिंग की टिप्स वगैरह लेने के लिए वो फिर मेरे से उन्होंने राब्ता किया और they are earning a very handsome amount, ठीक है। हाँ जी, खुल गया है, खुल गया है तंजील, अब आपकी बारी है। तंजील की जो फ़ोटो है ना, सबसे पहले थोड़ी और स्माइली वाली ऐड करो अपनी, ठीक है। और बैकग्राउंड बड़ा बिजी है आपकी, जो इमेज का बहुत बैकग्राउंड बिजी है, वो फील ही नहीं हो रहा है कि आपका फेस है या पीछे फूल पड़े हैं या ग्लासेस पड़े हैं, तो थोड़ी फ़ोटो जो है ना आप वो लगाए हैं। उसके बाद I will do Photoshop, I will do Photoshop editing, remove और change background and photo retouching, ठीक है। आप ऐसा इसका टाइटल, वैसे तो एक रिव्यू आया है, गुड है, ठीक है, लेकिन अगर आप टाइटल चेंज करें ना तो थोड़ा जब दिल करे। I will do Photoshop editing, उसके बाद फ़ोटो रिटचिंग और चेंज बैकग्राउंड, ठीक है, या रिमूव और चेंज बैकग्राउंड लिखें इस तरह, ठीक है। फ़ोटो रिटचिंग साथ में लिख दें। आप इनका वैसे अलग अलग गिग भी बना सकते हैं। I will do animated Twitch designs and overlay for your stream, ठीक है, ये भी अच्छा है। लेकिन इस पर स्टार्टिंग सून वाला जो आपने वीडियो लगाया है ना, उसका थंबनेल चेंज कर दें, कोई और लगाएं, ठीक है। जैसे आपने बाकी दो इमेजेस लगाई हैं ना, थर्ड वाली जिसमें डब्ल्यू का लोगो है वो ज़्यादा अच्छा लग रहा है। ये फर्स्ट वीडियो से तो आपका जो थंबनेल ज़ीरो ज़ीरो एट लिखा हो ना, ज़ीरो ज़ीरो फिर ज़ीरो एट स्टार्टिंग सून, वो अच्छा नहीं लग रहा, वो पता नहीं लग रहा क्या चीज़ है। बाकी आपका ठीक है, create a cool portrait big head caricature, ये, ये काम नहीं आता, इसकी जगह आप कोई और स्किल सीखें, इस तरह का काम बड़ा मुश्किल से आता है, ठीक है। Create a cool portrait big head cartoon caricature, ठीक है, ये भी सही है, लेकिन इस पे काम नहीं आएगा, ठीक है। कुछ और लगा लें, आपको बिजनेस कार्ड लगाएं, लोगोज़ लगा लें, लोगोज़ का आपने डाला है लेकिन वो जो है ना बहुत बिजी इमेज लगाई हुई है, थोड़े कर दें लोगोज़, कुछ चार पांच डिस्प्ले करें। अब पॉडकास्ट कवर आर्ट लगाएं, एल्बम आर्ट लगाएं, वेब बैनर्स लगाएं, बैनर्स डिज़ाइनिंग सीख लें आप, ठीक है। और फ्लायर्स ब्रोशर के जो आपने इमेजेस यूज़ किए हुए हैं ना वो भी चेंज करें। जो थर्ड वन है वो ज़्यादा बेहतर है, ट्राईफोल्ड ब्रोशर आपने जो लगाया है वो ज़्यादा बेहतर है बजाय आप फर्स्ट टू इमेजेस के, तो उसको फ्रंट पे रख लें और फोकस करवाएं किसी एक इमेज के ऊपर। आप बहुत बिजी बैकग्राउंड यूज़ किए हुए हैं आपने, इमेजेस यूज़ किए हुए हैं, ठीक है। ये मैंने रफ सा आपको बताया है, बाकी ऑलमोस्ट ठीक है आपका। आप अकेडमी क्यों नहीं खोलते? क्योंकि वायरस आया हुआ है, फैला हुआ है हर जगह, इस वजह से अकेडमी नहीं खोलते, लेकिन कोशिश है मेरी कि जल्दी ओपन करूं।
What is easy, which is easy to learn? लोग कहते हैं इलस्ट्रेटर आसान है, कुछ लोग कहते हैं फोटोशॉप आसान है। आप दोनों ओपन करके देखें, इनको यूज़ करना शुरू करें, आप इनको लर्न करना शुरू करें, आपको अंदाज़ा हो जाएगा कौन सा आसान है। मेरे लिहाज से दोनों ही आसान है, दोनों ऑलमोस्ट सेम है, जस्ट वेक्टर का है और थोड़े बहुत टूल चेंज है बस, बाकी 75% सेम है। उसी तरह इफेक्ट्स लगते हैं, उसी तरह फिल्टर्स हैं, उसी तरह शेप्स, रेक्टेंगल्स, ट्राइंगल्स बनते हैं, उसी तरह पेन टूल यूज़ होता है, उसी तरह चीज़ें सेलेक्ट होती हैं, उसी तरह कट पेस्ट होती हैं। ऑलमोस्ट 70 टू 75% आपका इलस्ट्रेटर सेम है फोटोशॉप की तरह। मिनिमल की इंफॉर्मेशन है कि आपने अपनी कम से कम कंटेंट को यूज़ करते हुए या ग्राफिक्स को यूज़ करते हुए मैसेज डिलीवर करना हो तो वो मिनिमलिज्म में आ जाता है, ठीक है। जिसकी स्पेसिंग बहुत ज़्यादा खाली पड़ी हो और अंदर ग्राफिक्स बहुत कम हो, ठीक है, कम से कम इंफॉर्मेशन शो करवा के आपने अपना मैसेज डिलीवर करना हो तो वो आ जाता है मिनिमलिज्म में। और इसके अलावा मिनिमल लोगो भी आप अब समझ लेंगे किस तरह होते हैं कि कम ग्राफिक्स के साथ सिंपल सादा एलिमेंट्स सिंबल्स के साथ जो है वो आ, उसको हम मिनिमल लोगो कह सकते हैं, ठीक है। अगर आप गूगल कर लें मिनिमल लोगो तो आपको एग्जांपल्स मिल जाएंगी, बहुत आप कह सकते हैं फ्लैट लोगोस, ठीक है, हल्के फुल्के। कैसे क्रिएट किए जाएं ये आपको गूगल से ही पता लगेगा। क्रिएट कर, करना आसान है, ठीक है, अगर आपको टूल आता है क्रिएट करना आसान है, कॉन्सेप्ट का मसला होता है कि वो दिखते कैसे हैं, ठीक है, तो वो आप गूगल कर लें। और इसके अलावा आप फाइवर के ऊपर बहुत ज़्यादा गिग्स हैं, वो किस तरह किस्म के सैम्पल्स लगाएं वो चेक करें, अंदाज़ा हो जाएगा आपको। Which one start first, Illustrator और फोटोशॉप? यार ये भी ये ये बड़ा ना क्वेश्चन पूछा जाता है अक्सर, स्टूडेंट्स पूछते हैं सर पहले आप, मैं पहले फ़ोटोशॉप इंस्टॉल करवाता हूँ, ठीक है, और थोड़ा इंटरेस्ट बिल्ड करने के लिए पहले स्टूडेंट्स को फ़ोटोशॉप सिखाता हूँ ताकि फ़ोटोज़ एडिट करें, और उसके बाद उनको आहिस्ता आहिस्ता फिर फ़ोटो एडिट पहले करवाता हूँ, पहले पोर्शन में फ़ोटो एडिटिंग होती है, उसके बाद मैं उनको कॉरपोरेट और प्रोफेशनल वर्क की तरफ ले जाता हूँ, जैसे बिजनेस कार्ड, ब्रोशर्स, फ्लायर्स और पॉडकास्ट कवर्स, एल्बम कवर्स, बैनर्स और ये चीज़ें सारी सिखा देता हूँ फिर, ठीक है। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है, अगर आपने सिर्फ लोगो डिज़ाइनिंग सीखनी है तो इलस्ट्रेटर से स्टार्ट कर लें, अगर आपने वेब बैनर ये वो सारी चीज़ें सीखनी है तो फिर आप फ़ोटोशॉप स्टार्ट कर लें, जो इमेज एडिटिंग वगैरह। मेरे दो बच्चे हैं यार। How many child you have? मेरे दो बच्चे हैं <laughs> माशाल्लाह से। आप कब तक ऑनलाइन हैं? बस मैं जा रहा हूँ अभी। सारा सजाद पूछ रहे हैं आपको तो तकरीबन एक घंटा उन्नीस मिनट हो गए हैं और दस बारह मिनट और हूँ, उसके बाद मैंने चले जाना। भाई आपने फाइवर पर लाइव डेमो लाइव डेमो क्या कह रहे थे? दिए कुछ क्लाइंट्स को काम करने के देते हुए ऐसे वीडियो भी कभी कभार डाल दिया करें। हाँ जी, आएंगी इंशाल्लाह। इस, इससे बिगनर को हेल्प मिलती है कि आपको बुरा ना लगे तो। यार मैंने एक दो प्रोजेक्ट्स ऐड किए हैं पॉडकास्ट कवर आर्ट के और इंशाल्लाह और आएंगे। दो दो वीडियोज़ हैं शायद जिसमें मैंने फाइवर पे आ, का, उनको डिलीवर किया है काम। Welcome Mohammad Tanzeel. एक चीज़ के बारे में गाइड कर इलस्ट्रेटर में किसी वेक्टर शेप को ग्लिटर में मास्किंग कैसे करते हैं? ग्लिटर, ये मुझे आपका वर्ड नहीं समझ आया। इस पे वीडियो नहीं मिली मुझे और होता भी नहीं, अगर आप कोई हल कर दें इसको भी। ग्लिटर ग्लिटर कह रहे हैं या पता नहीं क्या चीज़ है। अगर मुझे आप सैंपल वगैरह कोई Instagram का देखें, ऊपर लिंक मौजूद है, ठीक है। अगर आप मुझे वो सैंपल सेंड कर दें, मैं आपको बता दूंगा ये बना कैसे हुआ है, ठीक है। आप मुझे Instagram पे फॉलो करके ना वहाँ मुझे पर्सनल मैसेज कर दें, मैं आपको रिप्लाई करता हूँ। I like minimal design, yes I like very much. Sir किसी ने फ़ोटोशॉप और इलस्ट्रेटर का सेटअप नहीं मांगा इधर। आप बहुत लोगों ने मुझे मैसेज किए हैं और बहुत ज़्यादा कमेंट्स भी आते रहे, लेकिन मैंने रिसेंटली तकरीबन लास्ट मंथ मैंने एक पोस्ट ऐड की थी और वीडियो भी शायद अपने पर्सनल पेज पे ऐड की थी कि मैंने खुदा दा वास्ता मैनू माफ़ कर दो, <laughs> मेरे पास सेटअप नहीं है। मट जाए ना, रुक जाए प्लीज़। लो एडी तो रहंदी नहीं मेरी मशूक। <laughs> आज जाने की जिद ना करो। <laughs> सारा सजाद, कौन सी service as a beginner sale करनी चाहिए जो इजी भी हो और सेल भी हो जाए? पॉडकास्ट कवर आर्ट और एल्बम आर्ट दोनों। ग्लिटर्स, ग्लिटर्स यार कमर, आप मुझे ना Instagram पर मैसेज कर दो, मैं वहाँ से आपको देख के बताऊंगा ये क्या सीन चल रहा है, ठीक है। फिर आपको गाइड मिल जाएगी। हेलो सर, मैं वैसे अभी वर्डप्रेस डेवलपर हूँ, मैंने वेब डिज़ाइन सीखनी थी आ, अपना स्किल सेट बढ़ाने के लिए, कोई टिप्स दो सर। मुझे अपवर्क पे मेरा फर्स्ट क्लाइंट मिल गया है, पेमेंट रिसीव कर करते हैं। अगर आपको पहला क्लाइंट मिल गया तो कॉन्ग्रेचुलेशन यार। और अगर आपने स्किल सेट बढ़ानी है तो एक YouTube चैनल है वर्डप्रेस के रेलिवेंट ही, जिसमें आजकल बंदा वो वेबसाइट पूरी बनाना सिखा रहा है, डब्ल्यू पी अकेडमी, ठीक है ना। डब्ल्यू पी अकेडमी वो बड़े दोस्त है मेरा, अच्छा है। और डब्ल्यू पी अकेडमी के नाम का चैनल, वहाँ पर जाके देखें, उस बंदे ने काफ़ी चीज़ें जो हैं वो की हैं। और वेब डिज़ाइन के रेलिवेंट ट्यूटोरियल्स आएंगे जिसमें आप वेबसाइट्स कैसे बनाते हैं, डिज़ाइन कैसे करते हैं फ़ोटोशॉप में, तो वो इंशाल्लाह लेके आऊँगा। आहिस्ता आहिस्ता आएंगे यार। मेरा तो दिल करता कोई ऐसा मुआवजा हो जाए कि सारा मेरा जो दिमाग के अंदर स्किल सारी पड़ी वो सारी एक दिन वीडियोस में कन्वर्ट हो जाए, तो मैं सारी एक ही दिन में अपलोड कर दूँ, लेकिन ये टाइम लगेगा। एम एस जे भिंदर कह रहे हैं जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम।
ठीक है जी, आप मुझे फाइवर का लिंक सेंड करें। वाई सो क्यूट <laughs> सर आपकी चाइल्ड बहुत तो बहुत खुशकिस्मत है कि घर में ही प्रोफेशनल Graphic Designer और फ्रीलांसर। लव यू सर। <laughs> हाँ, डाइटिंग टिप्स दे रहे, मैं खुद बहुत मोटा हूँ, मैं मुझसे क्या डाइटिंग टिप्स पूछ रहे हो। मोहित शाहिद कैसे हैं सर आप? लें जी, काफ़ी हो गया आज के लिए, आ, तकरीबन डेढ़ घंटा होने वाला। और अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप लोग जो हैं वो यहाँ पर आ, कर सकते हैं, मुझे Instagram कर सकते हैं, ठीक है। ऊपर आ रहे लिंक्स Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, Twitter पर भी कर सकते हैं, Facebook पर भी कर सकते हैं। सारे लॉगिन है मेरे मोबाइल पे, और जहाँ पे हुआ मुझे मैसेज आया तो मैं रिप्लाई आपको लाजमी करूँगा, ठीक है। तो आप लोग जो हैं अगर आपको क्वेश्चन है तो Instagram पे कमेंट्स करें, ठीक है। हाँ जी मैं जा रहा हूँ <laughs> जी वन जाऊँ। थैंक यू सो मच यार, आप लोगों ने ज्वाइन किया मुझे, और होपफुली आप लोगों के क्वेरीज का रिप्लाई भी मैंने किया है, ठीक है। फर्दर डिस्कशन आपने कोई करनी हो तो I am available on Instagram chat, follow up कर लें मुझे, ठीक है। अल्लाह आपको कामयाबी दें ज़रा, आमीन आमीन। Thank you Saira, same to you. Fiverr पर अगर रिव्यू करें तो फ़ायदा होगा, अगर रिव्यूज़ लें, आप परचेज़ करना चाह रहे हैं रिव्यूज़, है ना यार, उसका काम जो है वो फ़ायदा तो होता है, लाजमी होता है, लेकिन अगर प्रोफाइल्स हो ना दूसरी कंट्रीज़ की तब होगा। और आ, बस ओवरऑल आप कह सकते हैं फ़ायदा होता है रिव्यूज़ लेने का, ठीक है, लेकिन वो लिमिटेड है। उसके बाद ऑर्डर ना आया आपको तो, तो फिर वो फ़ायदा कोई नहीं होना, वो आपके ज़ाया हो जाने, ठीक है। मेरा कोई सेशन रूइनिंग नहीं होता, ठीक है, ना हुआ है, जो मर्ज़ी कहते रहते। मैं तो खुद शुगर लगा रहा था ज़रा एंटरटेन करने के लिए। Azeem Hanan Arshad, huge fan of you sir, thank you Hanan. Saira Sajjad, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़। Thank you for joining my session.
आप दोनों लर्न करें, असजाद फोटोशॉप के साथ साथ इलस्ट्रेटर भी लर्न करें। ये नहीं कि आपको एक छोड़ दें और दूसरा पकड़ लें, ऐसा कोई सीन नहीं है। दोनों सॉफ्टवेयर लर्न करें, दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको दोनों के क्लाइंट आया करेंगे। कभी लोगों अगर दिल कड़ा, मसलन अगर आप कब तक, अगर आपने बड़े क्लाइंट करने हैं ना, बड़े क्लाइंट चाहिए ज़्यादा पैसों वाले, तो फिर एडोबी इलस्ट्रेटर भी लर्न करें, उसमें लोगोज हो गए, ब्रांडिंग होगी पूरी पूरी। और अगर छोटे क्लाइंट्स हैं जैसे बैनर शैनर बनाने हैं तो फिर फोटोशॉप भी काफ़ी है। सर आपको मेरा नाम तो याद हो गया होगा क्योंकि हर सेक्शन में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन करता हूँ <laughs> हाँ जी मुझे याद हो गया आपका नाम। ओकाड़ा सिटी, हाँ जी, yes I am from Okara city. जा नहीं रहे, चला जाता हूँ। अरसलान भाई, ये सायरा सजाद भी जी हैं, मेरी स्टूडेंट हैं, ठीक है। ये लोग जानबूझ के मुझे तंग करने आई थिंक। <laughs> अरसलान भाई Instagram चेक करें, मैं अपना पी एक सेंड की ज़रा देखें। मैं आप मैं देखता हूँ जी, ये सेशन के बाद देखता हूँ। बस्क, अब बस्क क्या है, बस्क या बिजी, पता नहीं क्या कुछ। चलें ओके जी, फिर thank you so much for joining, और फिर मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक लाइव, और वीडियोस आती रहेंगी अब रेगुलर इंशाल्लाह। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।